नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul Oda mathematics classes पर। दोस्तों, हम लोग कर रहे हैं रेलवे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जिसके अंदर हम टॉपिक पढ़ रहे हैं Compound Interest, चक्रवृध्दि ब्याज। साथियों, इसकी हम दो क्लास कंप्लीट कर चुके हैं और दो क्लास के अंदर हमने इसके 31 क्वेश्चन कंप्लीट किए थे। साथियों, आज होगी इसकी क्लास थर्ड और आज की इस क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास थर्ड और इसके अंदर हम क्वेश्चन नंबर देखेंगे 32। तो देखना क्वेश्चन नंबर 32 क्या दिया है, बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया है चक्रवृध्दि ब्याज की आठ सही एक बट्टे तीन प्रतिशत वार्षिक दर पर सत्रह सौ अट्ठाईस रुपये कितने वर्षों में इक्कीस सौ सत्तानवे रुपये हो जाएंगे। तो देखना इस टाइप का क्वेश्चन हमने क्लास सेकंड के अंदर भी किया था। अगर आपने इसकी क्लास सेकंड देखी है तो इस क्वेश्चन में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो मैंने आपको बताया था जब भी क्वेश्चन के अंदर आपकी दर गिवन हो, प्रिंसिपल और अमाउंट ये तीनों के तीनों गिवन हो और क्वेश्चन के अंदर अगर आपसे क्या पूछता है, समय पूछता है, टाइम पूछता है, तो किस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी दर को भिन्न के रूप में बदलते हैं। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे दर दे रखी है आठ सही एक बटे तीन प्रतिशत। तो देखिए इस क्वेश्चन के अंदर परसेंट हटा आ, लगाना भूल गया तो आप यहाँ पर परसेंट लगा लीजिए, ठीक है। आठ सही एक बटे तीन प्रतिशत ये आपकी क्या है, दर है। तो सबसे पहले हम इस दर को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, यानी कि भिन्न के रूप में बदल लेंगे, ठीक है। तो पहले आप इसे सॉल्व कर लीजिए। आठ से एक बटे तीन परसेंट क्या ले सकते हैं, तेरह अट्ठे चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन परसेंट है ना। इसे लिख सकते हैं हम twenty five upon three percent. इससे हम जो क्या करेंगे, फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, यानी कि इससे प्रतिशत को हटाएंगे और इसकी जगह पर क्या आ जाएगा हमारा one upon hundred, one upon hundred से मल्टीप्लाई, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो पच्चीस आपका चार बार कैंसिल हो जाएगा, यानी हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व। यानी जब हमने इसे भिन्न के रूप में बदला तो कितना आया वन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। हमने आपको बताया था ऊपर वाला नंबर आपका क्या होता है, इंटरेस्ट होता है, ब्याज होता है, और नीचे वाला नंबर क्या होता है, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन। यहाँ से हम मूलधन और मिश्रधन का रेशियो निकाल सकते हैं। यहाँ से हम मूलधन और मिश्रधन का रेशियो निकाल सकते हैं। आप देख रहे हैं मूलधन आपका कितना बारह है, एक आपका ब्याज, तो मिश्रधन कितना हो जाएगा, इस बारह में एक और ऐड कर देंगे, यानी मिश्रधन कितना हो जाएगा तेरह। यानी कि प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो हमने निकाल दिया ट्वेल्व रेशियो थर्टीन। अब मैंने आपको बताया था ये जो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन है, इससे आप या तो थर्टीन अपॉन ट्वेल्व लिख लीजिए या फिर ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, कुछ भी लिख लीजिए, आपकी इच्छा है। चाहे तो आप मिश्रधन को ऊपर लिख सकते हैं या फिर मिश्रधन को नीचे भी लिख सकते हैं, ठीक है। बस आपको ध्यान रखना है कि रेशियो के हिसाब ने जो आपने लिया, रेशियो के हिसाब ने जो आपने लिया है, जैसे यहाँ पर मैंने मिश्रधन ऊपर लिया और मूलधन नीचे लिया, ठीक है। तो अब क्वेश्चन के अंदर जो भी वास्तविक मिश्रधन और मूलधन दे रखा है, उसी जिस हिसाब से ये लिखा उसी हिसाब से हम उसे भी लिखेंगे। ऊपर मिश्रधन है तो बराबर में जो आपका वास्तविक है वो मिश्रधन ऊपर आएगा और मूलधन नीचे आएगा, ठीक है। तो मिश्रधन आपका कितना है, इक्कीस सौ सतानवे रुपये हो जाएंगे। तो आपका मिश्र धन है इक्कीस सौ सतानवे और आपका जो मूलधन है वो कितना है सत्रह सौ अट्ठाईस, सत्रह सौ अट्ठाईस, ठीक है। ये आपका वास्तविक है और ये आपका रेशियो के हिसाब से ये ट्वेल्व रेशियो थर्टीन मिश्रधन अपन मूलधन, मिश्रधन अपन मूलधन। अब हमें पूछा है क्या, समय पूछा है, क्या पूछा, समय। तो रेशियो के हिसाब से जो भी था उस पर हम घात लगा दें किसकी, टी की, यानी कि समय। क्या ज्ञात करना, समय ज्ञात करना। अब देखना ये आपका बन गया थर्टीन अपॉन ट्वेल्व। अब ये गारंटी की बात है, ये भी थर्टीन अपॉन टू की फॉर्म में बनेगा, चाहे तो थर्टीन अपॉन टू का स्क्वायर बने या फिर थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का, सॉरी थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का स्क्वायर बने या फिर थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का क्यूब बने या फिर थर्टीन अपॉन ट्वेल्व की घात चार बने, कुछ भी बने, लेकिन ये थर्टीन अपॉन ट्वेल्व की फॉर्म में ही बनेगा। तो आप देखेंगे नीचे वाला जो नंबर है आपका सत्रह सौ अट्ठाईस, ये ट्वेल्व का क्यूब होता है। तो भाई आपको क्यूब याद होने चाहिए तभी आप इस क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। ये आपका नीचे वाला नंबर क्या है, ट्वेल्व का क्यूब है। तो अब आपको इसे ऊपर वाला चेक करने की जरूरत नहीं, अगर ये नीचे वाला ट्वेल्व का क्यूब है तो हंड्रेड एंड वन परसेंट ऊपर वाला नंबर आपका थर्टीन का क्यूब होगा ही होगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर थर्टीन है, ठीक है। तो हमारा क्या बन जाएगा, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का क्यूब, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का क्यूब। अब आप देख रहे हैं ये बेस थर्टीन अपॉन ट्वेल्व और ये आपका बेस थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, ये दोनों को दोनों बराबर हैं, तो आपकी जो घात हैं, जो पावर है, वो आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर, यानी कि टी बराबर आपका आंसर हो जाएगा थ्री ईयर। टी बराबर क्या हो जाएगा आपका आंसर, थ्री ईयर। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आ गया होगा समझ में, सिंपल क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था। आप देखेंगे सी ऑप्शन आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना है, क्वेश्चन के पैटर्न को समझना है। जब भी क्वेश्चन के अंदर दर, मूलधन और मिश्रधन तीनों चीज़ें गिवन हो और क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा जाता है कि बताइए समय क्या होगा, तो क्या करेंगे, दर को फ्रैक्शन के रूप में चेंज करेंगे, वहाँ से मिश्रधन मूलधन का रेशियो निकालेंगे और उसके बराबर क्या रख देंगे, जो भी आपका मिश्रधन मूलधन होगा, ठीक है, वहाँ से क्या निकालेंगे, टी। अब आप देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री क्या कहता है, यदि चौंसठ रुपये की राशि दो वर्षों में बढ़कर 83.20 हो जाती है तो साधारण ब्याज की उसी प्रतिशत दर पर छियासी रुपये की राशि चार वर्षों में कितनी हो जाएगी। तो Simple interest का क्वेश्चन है, भले हमारा एक टॉपिक आपका Compound Interest का है, लेकिन हमारा क्वेश्चन किसका, Simple interest का। तो मुझे लगता नहीं है बताने वाला है, कोई बात नहीं, बता देता हूँ, क्वेश्चन को समझिए। यदि चौंसठ रुपये की राशि दो वर्ष में बढ़कर कितनी होगी, 83.20 हो जाती है, तो साधारण ब्याज की उसी प्रतिशत दर पर, तो हमें पता तो है नहीं साधारण ब्याज की दर क्या है, तो सबसे पहले हमें साधारण ब्याज की दर निकालनी होगी। तो बताना, मैंने Simple interest के अंदर आपको साधारण ब्याज की दर रेट परसेंट निकालना किस तरीके से निकाल बताया था, तो हमें आपको लिखाया था कि simple interest into hundred upon principal into time, ये फॉर्मूला मैंने आपको लिखाया था, ठीक है।
तो यहाँ से हम क्वेश्चन के अंदर देखेंगे Simple interest क्या है, मूलधन क्या है और समय क्या है। तो आप देखेंगे चौंसठ रुपये की राशि थी और ये बढ़कर कितनी होगी 83.20। तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं Simple interest क्या होगा। भाई Simple interest क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, यानी कि मिश्र धन माइनस मूलधन। तो आपका जो मिश्र धन है वो कितना हो गया 83.20 माइनस मूलधन कितना चौंसठ है, ठीक है। यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, ब्याज निकाल सकते हैं। और ये कितने समय में हुआ है, तो आप देखेंगे दो वर्षों में हुआ, ठीक है। तो आप यहाँ से जब माइनस करेंगे तो आप देखेंगे पॉइंट टू जीरो तो आपका हो ही जाएगा और तेरह में से चार जाएगा नौ, सात में छः एक, यानी नाइनटीन पॉइंट टू जीरो। तो यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे nineteen point two zero into hundred upon principal कितना है, तो आप देखेंगे सिक्सटी फोर। भाई आपका मूलधन कितना चौंसठ है, चौंसठ से बढ़कर आपका कितना होगा एटी थ्री पॉइंट टू जीरो, ये आपका मिश्र धन और एक आपका मूलधन, ठीक है, इंटू समय कितना दो साल। अब आप देखेंगे ये पॉइंट के बाद आपके कितने डिजिट हैं, दो डिजिट हैं, पॉइंट के बाद कितने डिजिट हैं, दो डिजिट, और आपके यहाँ क्या है दो जीरो, तो पॉइंट के बाद आपके दोनों जीरो क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। अब आप देखेंगे और कुछ कैंसिल हो जाएगा, हाँ चौंसठ से कैंसिल हो जाएगा आपका, है ना, चौंसठ से ये तीन चौके बारह, तीन चौके अठारह, उन्नीस, हाँ चौंसठ से आपका ये तीस बार कैंसिल हो जाएगा और दो से आपका ये पंद्रह बार, यानी कि आपका आंसर आया, सॉरी रेट परसेंट आपकी जो निकले कितनी पंद्रह पैसा। हमारी दर अब हमारे यहाँ से निकल के आ गई पंद्रह पैसा। अब क्वेश्चन के अंदर पूछा कि उसी प्रतिशत दर पर छियासी रुपये की राशि चार वर्षों में कितनी हो जाएगी। सिंपल ही क्वेश्चन, अमाउंट निकालना चार वर्ष बाद छियासी रुपये की राशि के हिसाब से। तो यहाँ से सबसे पहले हम Simple interest निकाल देंगे, छियासी इंटू समय हमारा चार साल, दर हमारी पंद्रह, ये कह रहा है उसी दर पर, तो दर कितनी है पंद्रह अपॉन हंड्रेड, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला था Simple interest of principal into rate into time upon hundred. भाई हमारा ये पॉइंट में आएगा क्या, बिल्कुल आएगा पॉइंट में। चलिए पंद्रह चौके साठ और साठ का गुणा छियासी में करेंगे, साठ का गुणा छियासी में करेंगे तो आप देखेंगे जीरो और छः छंगे छत्तीस और छः अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस और तीन कितना इक्यावन, इक्यावन सौ साठ डिवाइड बाई हंड्रेड, ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि fifty one point six by ten से डिवाइड करेंगे तो कितना होगा फिफ्टी वन पॉइंट सिक्स। इस एट्टी सिक्स पर आपका जो ब्याज मिला कितना मिला फिफ्टी वन पॉइंट एट सिक्स, लेकिन इसने पूछा अमाउंट कितना हो जाएगा, है ना। तो आप देखेंगे फिफ्टी सिक्स में हम ऐड कर देंगे फिफ्टी वन पॉइंट सिक्स, तो आप देखेंगे पॉइंट सिक्स छः और एक सात, आठ और पाँच तेरह, यानी कि one thirty seven point six rupees. देखना कोई है option one thirty seven point six, आप देखेंगे डी ऑप्शन। तो ये क्वेश्चन मेरा बताने वाला नहीं था, सिंपल ही क्वेश्चन था, और वैसे आप देख रहे हैं Simple interest है, तो Simple interest तो भाई सिंपल ही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा होगा, आप देखेंगे थर्टी फोर। तो देखना थर्टी फोर क्या कहता है। तो एक बात ध्यान से देखना पर देखो हमारे इसमें सेम क्वेश्चन बहुत सारे हैं, तो जो भी सेम क्वेश्चन होंगे मैं भाई बार बार नहीं बताऊंगा, ठीक है। एक ही टाइप के क्वेश्चन मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, एक ही टाइप के क्वेश्चन होंगे तो दो बता दूंगा, दो से ज़्यादा नहीं बताऊंगा, तो जो भी एक जैसे क्वेश्चन होंगे उन्हें मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। सेम टाइप के मेरा कराने कोई फ़ायदा है नहीं भाई, ठीक है, आप खुद सॉल्व करना।
चलिए question number thirty four, thirty four क्या कहता है, आठ सौ रुपये की राशि साधारण ब्याज की एक निश्चित दर पर तीन वर्षों में नौ सौ छप्पन रुपये हो जाती है। अब ध्यान से देखना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आठ सौ रुपये की राशि है, आठ सौ रुपये की राशि है और यह तीन वर्ष में कितना होगा, नाइन फाइव सिक्स। ये भी आपका क्वेश्चन Simple Interest का है, कोई बात नहीं, ठीक है। क्वेश्चन बताए साधारण ब्याज की दर से, ठीक है। आगे कहता है यदि ब्याज की दर चार प्रतिशत बढ़ जाती है तो आठ सौ रुपये की राशि तीन वर्षों में कितनी हो जाए। क्वेश्चन ध्यान समझना, हमें नहीं पता पहले दर कितनी थी, लेकिन अब दर पहले से कितनी वृद्धि होगी, फोर परसेंट की दर में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। कितने की, फोर परसेंट की। अब पूछ रहा है यही राशि, यही राशि आठ सौ रुपये की तीन वर्ष में कितनी हो जाएगी जब दर को चार परसेंट बढ़ा दें। तो अगर आप इस क्वेश्चन को बेसिक से करेंगे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, ठीक है। और इस टाइप से क्वेश्चन मैंने आपको Simple Interest के अंदर बताया था। अगर आपने Simple Interest पूरा देखा है क्लास तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्या करते हैं, देखो आपका प्रिंसिपल चेंज तो हुआ नहीं, तो हम सीधा सीधा निकालेंगे कि इस चार परसेंट की वजह से उसकी ब्याज में कितनी वृद्धि हो जाएगी। भाई Simple Interest है तो सीधा सीधा निकाल लेंगे। आठ सौ रुपये पर इस चार परसेंट की वजह से, आठ सौ रुपये पर चार परसेंट की वजह से तीन साल में उसके ब्याज में कितनी वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। सीधा सीधा यहाँ से आप देखिए नीचे हमारा कितना हंड्रेड, चार साल में यहाँ से हमारी क्या निकलेगी ब्याज में होने वाली वृद्धि, किसकी वजह से, फोर परसेंट की वजह से। आप देखें दो जीरो कैंसर, आठ चौके बत्तीस या फिर चार तिया बारह, बारह अट्ठे छियानवे, यानी कि नाइन्टी सिक्स रुपये की वृद्धि हो जाएगी। किसकी वजह से, इस फोर परसेंट की वृद्धि की वजह से। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा कि अब ये जो आठ सौ रुपये की राशि अब कितनी हो जाएगी, तो आप देख रहे हैं हमारी दर पहले जितनी भी थी हमें नहीं पता क्या थी, ठीक है। उसकी वजह से हमारा पहले जो अमाउंट बनना था वो कितना बनना था, नाइन फिफ्टी सिक्स। ये आठ सौ वाला अमाउंट कितना बनना था, नाइन फिफ्टी सिक्स। आठ सौ का आपका जो मूलधन था वो अमाउंट कितना बनना था, नाइन फिफ्टी सिक्स। अब कितने की वृद्धि होगी, छियानवे की वृद्धि और होगी। क्यों? क्योंकि हमारी दर बढ़ गई। अगर घटती तो इसमें से हम घटा देते, वृद्धि हो रही तो क्या कर देंगे भाई, वृद्धि और कर देंगे। भाई पहले जो मिल रहा था वो तो मिलेगा ही मिलेगा, अब हमें छियानवे रुपये पहले से और ज़्यादा मिलेंगे। क्यों? क्योंकि चार परसेंट की वृद्धि होगी, ठीक है। छः और छः बारह, पाँच और नौ चौदह, चौदह और एक पंद्रह, नौ और एक दस, यानी कि एक हज़ार बावन रुपये आपका आंसर हो जाएगा वन जीरो फाइव टू। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। आप देखेंगे सी ऑप्शन। अगर आप ऐसे बेसिक से करेंगे तो कम से कम बता रहा हूँ आप दो मिनट ले लेंगे, लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन इस तरीके से करेंगे तो मात्र आप तीस सेकंड के अंदर इसका आंसर दे देंगे, ठीक है, मात्र तीस सेकंड के अंदर। ठीक है, मैंने समझा है तो थोड़ा सा मैंने टाइम लिया है, लेकिन अगर आप एग्जाम के अंदर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो फटाफट से कर देंगे मात्र तीस सेकंड के अंदर, ठीक है। कौन सा होगा हमारा सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्या कहता है, गणेश ने चौदह हज़ार का एक ऋण लिया जिसे तीन वर्षों के बाद दस प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर चुकाया जाना है, उसे तीन वर्ष बाद कुल कितनी राशि का भुगतान करना होगा। क्वेश्चन को समझिए, चौदह हज़ार का ऋण लिया दस प्रतिशत के हिसाब से और कितने समय के लिए, कितने समय के लिए, तीन वर्ष के लिए। तो तीन वर्ष बाद उसे कितना धन चुकाना होगा, यानी मिश्र धन कितना बन जाएगा। टेन परसेंट है, सबसे पहले क्या करेंगे, इस टेन परसेंट फ्रैक्शन में चेंज करेंगे, कितना जाएगा वन अपॉइंट टेन, कितना होगा वन अपॉइंट टेन। ये आपका क्या है, इंटरेस्ट है, ब्याज, और ये आपका क्या है, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन। यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं, यहाँ से हम निकाल सकते हैं मूलधन और मिश्र धन का रेशियो। मूलधन और मिश्र धन का रेशियो प्रिंसिपल और अमाउंट। आप देख रहे हैं आपका मूलधन कितना दस है, एक ब्याज है, दस पर एक ब्याज है, तो मिश्र धन कितना बनेगा आप देखें ग्यारह। उसके बाद मैंने आपको बताया था क्वेश्चन के अंदर जो भी समय दिया है, क्वेश्चन के अंदर जो भी समय दिया, जैसे आप यहाँ पर देखेंगे समय दिया हमारा कितना तीन वर्ष है, जो भी समय होगा उस समय की हम क्या बना देंगे यहाँ पर इसकी घात बना देंगे, ठीक है। यानी दस का क्यूब हो जाएगा एक हज़ार और ग्यारह का क्यूब हो जाएगा तेरह सौ इकतीस। यहाँ से हमारा मूलधन और मिश्र धन का रेशियो निकल के आ गया तीन वर्ष का। अब क्वेश्चन के अंदर जो भी डाटा गिवन है या उससे कंपैरिजन कर देंगे, ठीक है। आप देखिए चौदह हज़ार का ऋण लिया था, यानी चौदह हज़ार क्या मूलधन है, आप यहाँ पर मूलधन देख रहे हैं, ये हमारा रेशियो निकल के आया, ठीक है, वास्तविक नहीं है, रेशियो है। आप देख रहे हैं हमारा यहाँ पर मूलधन कितना एक हज़ार, यानी इस एक हज़ार की वैल्यू हमारी कितनी बन जाएगी चौदह हज़ार, कितनी बन जाएगी चौदह हज़ार। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, सच बता रहा हूँ, इस टाइप के क्वेश्चन में सेकंड क्लास के अंदर बहुत सारे क्वेश्चन बताते हैं, बहुत सारे, ठीक है। यहाँ से आप देखें वन की वैल्यू जब निकालेंगे, वन की वैल्यू जब निकालेंगे, इस वन थाउजेंड से इधर डिवाइड करेंगे तो आप देखें तीनों जीरो आपके कैंसिल हो जाएंगे। वन की वैल्यू कितनी निकली फोर्टीन निकली। आप क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछेगा इस वन की वैल्यू फोर्टीन का उसमें मल्टीप्लाई कर दें। क्वेश्चन के अंदर हमसे क्या पूछा, मिश्रधन पूछा, तीन वर्ष बाद कितनी राशि उसे चुकानी होगी, यानी मिश्रधन कितना बन जाएगा। मिश्रधन कितना तेरह सौ इकतीस, तो ये जो वन की वैल्यू है फोर्टीन, इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए फोर्टीन से, वन की वैल्यू जो भी निकली है यहाँ पर क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। आप देखेंगे चौदह एकम चौदह, लास्ट में चार आएगा, देखना लास्ट में चार वाला कोई ऑप्शन है, बिल्कुल है, सेकंड ऑप्शन है, तो हमें मल्टीप्लाई करने की कोई भी आवश्यकता नहीं। अठारह छः सौ चौंतीस डायरेक्ट इसी तरीके से लिख देंगे, ठीक है, अठारह छः सौ चौंतीस। तो एग्जाम के अंदर इसी तरीके से करना है, ऐसे नहीं कि हम मल्टीप्लाई करने पर लगे पड़े। जब हमें दिख रहा है भाई चार एकम चार, चार आ रहा है, और ऑप्शन के अंदर भी हमारा एक ही है जो इसमें फोर है लास्ट वाला डिजिट। अगर दो ऑप्शन होते हैं लास्ट में फोर, फोर वाले तो हमें सॉल्व करना हो तो हमारा एक ही ऑप्शन जिसका लास्ट डिजिट फोर है, तो हमें सॉल्व करने की क्या जरूरत है, कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है, सेकंड ऑप्शन। तो इस तरीके से अब क्वेश्चन आएगा तो अब मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन के अंदर चाहे मूलधन पूछे, चाहे मिश्रधन पूछे, चाहे आपसे चक्रवृद्धि ब्याज पूछे, हम क्या करेंगे, जो भी क्वेश्चन के अंदर दे, दर दे रखी हुई उसे भिन्न के रूप में बदल लेंगे, उसके बाद कंपैरिजन करेंगे जो भी क्वेश्चन के अंदर होगा, जिस तरीके से हमने यहाँ पर किया है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं थर्टी सिक्स। एक हज़ार रुपये की धनराशि पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से वन पॉइंट फाइव वर्ष के ब्याज की गणना करें। जब ब्याज की गणना अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि उधार पर की जा, सॉरी चक्रवृद्धि आधार <laughs> पर की जाती है। अब देखो क्वेश्चन सिंपल है, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है। बस क्वेश्चन के अंदर क्या बोला, अर्धवार्षिक है, तो मैंने आपको हाँ, अर्धवार्षिक है ना, देख हाँ अर्धवार्षिक है, तो मैंने आपको क्या बताया, जब अर्धवार्षिक की बात करता तो दर को क्या कर देते, आधा कर देते। जैसे आप देख रहे हैं दर दे रखी है टेन परसेंट, टेन का आधा करेंगे कितना हो जाएगा फाइव परसेंट। दर को करते हैं आधा और समय को हम क्या कर देते हैं डबल। समय कितना वन पॉइंट फाइव है, इससे क्या करते हैं दो से मल्टीप्लाई, यानी कि समय आपका कितना बन जाएगा थ्री ईयर, ठीक है, यानी कि आपकी तीन छमाही बन जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन के अंदर हमें एक हज़ार की धनराशि दे रखी है। क्वेश्चन के अंदर पूछा क्या है, एक हज़ार की धनराशि दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से वन पॉइंट फाइव वर्ष के ब्याज की गणना करें। ब्याज की गणना करें, क्वेश्चन के अंदर ब्याज निकालना है, कोई दिक्कत नहीं। मैंने क्या बोला था, चाहे ब्याज पूछे, चाहे मूलधन पूछे, चाहे मिश्रधन पूछे, कुछ ही पूछे, हम क्या करेंगे, जो भी दर है उसे फ्रैक्शन में चेंज कर देंगे। फाइव परसेंट है, फ्रैक्शन में चेंज करेंगे कितना हो जाएगा वन अपॉइंट ट्वेंटी, कितना वन अपॉइंट ट्वेंटी। आप यहाँ से देखें ये आपका इंटरेस्ट है, ब्याज है, और ये आपका क्या है प्रिंसिपल यानी मूलधन। यहाँ से मूलधन और मिश्रधन का रेशियो निकाल सकते हैं। आप देखिए मूलधन हमारा बीस है, एक ब्याज, तो मिश्रधन कितना बन जाएगा इक्कीस बन जाएगा। समय आप देख रहे हैं कितना थ्री ईयर है, जो भी समय होगा उसके हम घात बना देंगे। बीस का क्यूब आपका देखेंगे कितना होता है आठ हज़ार, और इक्कीस का क्यूब कितना होता है बानवे इकसठ, कितना बानवे इकसठ। तो आपको एक क्यूब याद होने चाहिए। अब क्वेश्चन के अंदर जो भी दे रखा है उससे हम तुलना कर देंगे। जैसे आप देखें क्वेश्चन के अंदर एक हज़ार रुपये की राशि है, कितने की है एक हज़ार की राशि, यानी कि मूलधन एक हज़ार है। आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका जो मूलधन वो कितना आठ हज़ार, ये आपका मूलधन और ये आपका क्या है मिश्रधन। मूलधन आपका आठ हज़ार, मिश्रधन कितना है बानवे इकसठ, यानी इस आठ हज़ार की जो वैल्यू बनेगी वो मेरे प्यारे कितनी बनेगी एक हज़ार। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे तो आप देखेंगे एक हज़ार डिवाइड बाई आठ हज़ार, आप यहाँ से तीन जीरो कैंसिल करेंगे, यानी कि वन की वैल्यू कितनी निकलेगी वन अपॉइंट एट। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा ब्याज कितना होगा, तो आप देखें ब्याज कितना होगा, भाई आठ हज़ार मूलधन है और मिश्रधन कितना बानवे इकसठ है, तो ब्याज कितना होगा भाई मिश्रधन में से मूलधन माइनस कर देंगे, मिश्रधन में से मूलधन माइनस कर देंगे तो आप देखें ब्याज हमारा निकलेगा बारह सौ इकसठ रुपये, कितना बारह सौ इकसठ। भाई जब आप इसमें से इसे माइनस करेंगे कितना मिलेगा बारह सौ इकसठ। वन की वैल्यू जो भी निकल के आई है आप यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए, वन की वैल्यू जो भी निकल के आई है यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए। क्यों? क्योंकि ये हमारा रेशियो वास्तविक नहीं है, ये हमारा अभी वास्तविक नहीं है, वास्तविक निकालना है तो वन की वैल्यू जो भी है यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि वन अपॉन एट से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, ठीक है। आप यहाँ पर डिवाइड करेंगे, आठ एकम आठ, चार बचेगा छियालीस हो जाएगा, आठ पंजे चालीस, छः बचेंगे इकसठ हो जाएगा, और आठ सत्ते छप्पन, देखना वन फिफ्टी सेवन पॉइंट को छः, one fifty seven point one fifty seven point six three, ठीक है, one fifty seven point six three आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन पता, क्वेश्चन के अंदर कुछ कुछ भी नहीं, बच्चों वाले क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी सेवन, ठीक है। थोड़ी सी स्पीड बढ़ा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, है ना। चलिए, और वैसे भी स्पीड मेरी ज़्यादा रहती नहीं है, कभी कभी स्पीड बढ़ जाती है मेरी।
चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी सेवन, छमाही आधार पर चक्रवृद्धि कर की गणना किए जाने पर 18,500 की राशि 40% वार्षिक दर पर 18 माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। अब बताओ ये क्वेश्चन में क्या दिक्कत, जो क्वेश्चन आपका 36 था वही सेम क्वेश्चन आपका 37 है। तो देखना अब मैं इसे नहीं बताऊंगा भाई, यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, छमाही की बात कर रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन मैंने सेकंड क्लास के अंदर भी बताए थे, तो भाई साहब सेकंड क्लास को देखिए, यहाँ मैं बिल्कुल भी इस क्वेश्चन को नहीं बताऊंगा। ऑप्शन बता देता हूँ इसका कौन सा फर्स्ट ऑप्शन है, तो इसे आप खुद सॉल्व करेंगे, ठीक है। सेम क्वेश्चन इसके मैंने कराए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी एट, छः हज़ार पर दस प्रतिशत अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि की दर से एक से एक बटे दो साल से प्राप्त होने वाला चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें। यार क्या दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार। चलो बता देता हूँ फटाफट से। दस परसेंट है, कितना हो जाएगा, एक बटे दस हो जाएगा। यहाँ से मूलधन मिश्रधन का रेशियो कितना, दस और ग्यारह बनेगा। समय आप देख रहे हैं, अच्छा रुको रुको रुको, अर्धवार्षिक है भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, अर्धवार्षिक है, अर्धवार्षिक है, अर्धवार्षिक है, तो हम क्या करेंगे, दर को आधा करेंगे, तो टेन परसेंट आधा करेंगे, अरे भाई <laughs> आधा करेंगे फाइव परसेंट, फाइव परसेंट को चेंज करेंगे वन अपॉइंट ट्वेंटी, यहाँ से आप निकालेंगे, मूलधन बनेगा बीस, मिश्रधन बनेगा इक्कीस, ठीक है। उसके बाद समय कितना हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, डेढ़ वर्ष है भाई, छमाही की बात कर रहे हैं, दर दर को आधा करते हैं, समय को दुगना, तो डेढ़ वर्ष है, दुगना करेंगे तीन वर्ष हो जाएगा, यानी कि आपका क्या कर देंगे यहाँ पर तीन घात लगा देंगे, ठीक है। जो भी समय होता है उसका घात लगा देते हैं। बीस का क्यू आपका हो जाएगा आठ हज़ार और इक्कीस का क्यू कितना हो जाएगा बानवे इकसठ, ठीक है। यही वाला क्वेश्चन दोबारा से फिर बन गया। आप देख रहे हैं छः हज़ार पर, यानी कि मूलधन आपका कितना छः हज़ार, यहाँ मूलधन कितना आठ हज़ार, तो आठ हज़ार की जो वैल्यू बनेगी वो कितनी बनेगी, छः हज़ार बनेगी। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, आप देखें वन की वैल्यू निकलेगी छः हज़ार डिवाइड बाई एट थाउजेंड, बताने वाला नहीं था फिर भी मैंने बता दिया। दो तीन छः, दो चौके आठ, यानी कि वन की वैल्यू निकली कितनी थ्री अपॉन फोर। वन की वैल्यू जो भी निकले क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछेगा इस थ्री अपॉन फोर का क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। जैसे क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करें, तो बताना चक्रवृद्धि ब्याज कितनी हो, compound interest कितना होगा भाई, बानवे सौ इकसठ में से इसे माइनस कर देंगे, मिश्रधन माइनस मूल्य, ये मूलधन आपका, ये मिश्रधन है, मूलधन सॉरी मिश्रधन माइनस मूलधन कितना होगा बारह सौ इकसठ, कितना बारह सौ इकसठ। वन की वैल्यू आपकी जो भी निकले आप यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि थ्री अपॉन फोर। इससे आप भाई आप सॉल्व कर लेना, अब नहीं बताऊंगा, ठीक है। आपको बताए तो इसका जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है नौ सौ छियालीस, और ये आपका पॉइंट में आ रहा है, लगभग में आएगा। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा nine four five nine four five point seven five, ठीक है, ये मिलेगा। तो आपका लगभग में जो आंसर है कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका हो जाएगा नौ सौ छियालीस, ठीक है। तो आपको एग्जाम के अंदर घबराना नहीं कि हमारा आंसर पॉइंट में आ रहा और ऑप्शन हमारा कोई पॉइंट में है नहीं, तो इससे आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा भी होता है, ठीक है, लगभग में आंसर आते हैं।
अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है, आप देखें अगला क्वेश्चन आपका थर्टी नाइन, बहुत ही गजब का क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ की राशि को ए और बी के बीच इस प्रकार विभाजित करें कि ए के हिस्से को पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से निवेश करने पर पाँच वर्ष बाद प्राप्त राशि बी के हिस्से को उसी दर पर निवेश करने पर सात वर्ष बाद प्राप्त राशि के बराबर हो जाएगी। ए का हिस्सा ज्ञात कीजिए। अब क्वेश्चन की लैंग्वेज को पहले समझना, बहुत ही आसान क्वेश्चन, सच बता रहा हूँ। तीन हज़ार तीन सौ कितना है, तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये की राशि है। ध्यान से देखना, तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये की राशि है और इस तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये की राशि को दो भागों में विभाजित किया, ए और बी को। किस किस में, ए और बी है ना, हाँ हाँ, ए और बी के बीच विभाजित किया है और दर दे रखी है फाइव परसेंट, दोनों की दर फाइव परसेंट है। ए के लिए पाँच वर्ष के लिए और इसने कितने के लिए किया, सात वर्ष के लिए। देखना क्वेश्चन यही है, दर दोनों की बराबर है। ध्यान से समझिए क्वेश्चन, ए के हिस्से को पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से निवेश कर, करने पर पाँच वर्ष बाद प्राप्त राशि बी के हिस्से को उसी दर पर, बी के हिस्से को उसी दर पर, जो ए की दर है वही बी की दर, ए ने पाँच वर्ष के लिए निवेश किया और बी ने सात वर्ष के लिए। अब इसने बोला कि ए और बी का सात साल बाद जो भी धन प्राप्त होता है वो दोनों को दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ए और बी ने जो भी निवेश किया, हमें नहीं पता कितना किया, लेकिन पाँच साल और सात साल बाद दोनों का जो अमाउंट है वो क्या है, बराबर है। तो बताना अमाउंट कैसे निकालते हैं। अमाउंट के लिए मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, अमाउंट कैसे निकालते हैं, प्रिंसिपल ब्रैकेट के अंदर one plus R upon hundred और इसकी पावर क्या होती है हमारी टी होती है, ठीक है। ये हमारा अमाउंट का फॉर्मूला। तो मैं आपसे यहाँ से पूछूं, बताना इसके हिसाब से अमाउंट कितना होगा और इसके हिसाब से अमाउंट क्या होगा। ये बेसिक बता रहा हूँ, इसका कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, अभी मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको इसकी ट्रिक भी बताऊंगा, ठीक है। तो पहले कॉन्सेप्ट का समझना जरूरी है, उसी के बाद आपको ट्रिक समझ में आएगी। अगर मैं पहले ट्रिक बता दूं तो आपको ट्रिक समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो पहले कॉन्सेप्ट को समझिए, उसके बाद आपको मैं इसकी ट्रिक बताऊँगा, ठीक है। तो अमाउंट कैसे निकालेंगे, प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल तो हमें पता नहीं, तो कुछ ही मान सकते हैं। तो मैंने ए का प्रिंसिपल ए ही मान लिया, ठीक है, कुछ ही मान सकते हैं। ए का प्रिंसिपल ए मान लिया, ब्रैकेट के अंदर वन प्लस दर कितनी आप देख रहे हो फाइव परसेंट, फाइव अपॉन ट्वेंटी, और इसके समय कितना है आप देख रहे हो पाँच वर्ष बराबर, ये हमारा अमाउंट निकला। इसी तरीके से देखें अमाउंट, अच्छा इसका बी का अमाउंट क्या मान लेते हैं, बी मान लेते हैं, ठीक है। वन प्लस आर कितना पाँच और बटे सौ और समय कितना सात वर्ष। तो आप देखें जब आप इसे सॉल्व करेंगे, सॉरी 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 क्या कर रहा हूँ भाई, ट्वेंटी कहाँ से कर दिया है, <laughs> फाइव अपॉन हंड्रेड, ठीक है। आप ये सॉल्व करेंगे, पाँच से कैंसिल हो जाएगा कितना बीस, और पाँच से भी कितना हो जाएगा बीस। आप देखेंगे बीस से कम बीस, बीस और एक कितना इक्कीस बटे बीस, यानी कि ए, यहाँ पर स्टेप आपके शॉर्ट भी कर सकता था लेकिन शॉर्ट मैंने किए नहीं है। इक्कीस बटे बीस बराबर बी और ये हो जाएगा आपका इक्कीस बटे बीस और इसकी पावर कितनी हो जाएगी हमारी सेवन। आप देख रहे हैं ये भी आपका ट्वेंटी वन अपॉइंट ट्वेंटी और ये भी आपका ट्वेंटी वन अपॉइंट ट्वेंटी, ये आपका फाइव और ये कितना सेवन। जब हमारे दोनों बेस समान है तो हमारा कैंसिल हो जाएगा। ये आपके सात पाँच घात है और ये कितने सात, ये पाँच से कैंसिल हो गई, इधर घात कितनी बचेगी सात, सॉरी कितनी बचेगी दो, ठीक है। इधर पाँच घात है, इधर सात घात है, तो इधर कितनी बचेगी दो घात बचेगी। आप देखेंगे यहाँ से हमारा निकला ए और इधर बी से हम डिवाइड कर देते हैं, भाई बी से इधर डिवाइड कर दिया, बराबर कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी का क्या हो जाएगा स्क्वायर, क्या होगा ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी का क्या हो जाएगा स्क्वायर। आप इसे सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे चार सौ इकतालीस बटे चार सौ। आपने देखा इस चीज़ को हम ये भी लिख सकते हैं, इस चीज़ को हम ये भी लिख सकते हैं ए रेशियो बी बराबर four four one ratio four zero zero, ठीक है। इतना लंबा करने की जरूरत नहीं है, इसका शॉर्ट भी बताऊंगा, बिल्कुल परेशान ना हो, ठीक है। यहाँ से हमें ए और बी का रेशियो में मालूम पड़ेगा। अब ए और बी का रेशियो क्या है, यानी ये जो तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये को जो विभाजित किया था उसे जो है चार सौ इकतालीस अनुपात चार सौ में विभाजित किया था, इस रेशियो में विभाजित किया था, यानी कि तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ को किस राशि में विभाजित करना, इसमें करना। अब हमसे अलग अलग पूछा है, किसका पूछा, ए का हिस्सा ज्ञात करें। तो आप देखें ए का हिस्सा कितना चार सौ इकतालीस और बी का हिस्सा कितना चार सौ, यानी कि हमें चार सौ इकतालीस की वैल्यू निकालनी है। यानी कि आप देखेंगे इस राशि को इस रेशियो में विभाजित करना, तो हम क्या करेंगे, रेशियो के हिसाब से टोटल राशि कितनी होगी, आप देखेंगे आठ सौ इकतालीस, कितनी आठ सौ इकतालीस, भाई रेशियो के हिसाब से टोटल राशि कितनी ऐड करेंगे आठ सौ इकतालीस बराबर, और ये हमारी वास्तविक कितनी है तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, वन की वैल्यू आप देखेंगे इससे आपका कैंसिल हो जाएगा पूरा चार बार, यानी कि वन की वैल्यू कितने के लिए फोर, कितनी वन की वैल्यू फोर। क्वेश्चन के अंदर हमसे क्या पूछा, ए का हिस्सा कितना, ए का हिस्सा कितना फोर फोर वन, यानी इस फोर फोर वन के अंदर फोर फोर वन के अंदर वन की वैल्यू जो भी निकली है आप यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, चार एक हम चार, चार चौके सोलह, चार चौके सोलह और सत्रह, यानी कि सत्रह सौ चौंसठ रुपये। ये आपका भाई साहब कॉन्सेप्ट है, ये आपका कॉन्सेप्ट है। अब आप ट्रिक समझना ध्यान से देखना, दर आपकी हमेशा सेम होगी, ठीक है, समय आपके चेंज होंगे, दर आपकी हमेशा सेम होगी, आपके समय क्या होंगे चेंज होंगे। तो आप यहाँ से देखना, ट्रिक को ध्यान से समझना। देखो ट्रिक हमारी कहीं आसमान से नहीं आती है, ट्रिक आपकी जो बनती है वो कॉन्सेप्ट में से निकल के आती है, ट्रिक आपकी कॉन्सेप्ट में से ही निकल के आती है। अब ध्यान से देखना, आपने यहाँ से देखा कि 21 और 21 अपॉन ट्वेंटी था, ये दोनों कैंसिल हो गए, उसका ये आपका पाँच और ये आपके सात घाती हैं, दो समय बचे। ये जो घाती किसकी घाती भाई, समय की तो घाती, ये आपके पाँच और सात क्या था, समय था। आपने देखा पाँच और सात जो हमारा समय था बाद में जो बचा कितना बचा, टू बचा, यानी इन दोनों का डिफरेंस बचा, पाँच और सात का दोनों को क्या बचा, डिफरेंस बचा। तो हम क्या करेंगे, ट्रिक जब करेंगे ट्रिक से सॉल्व, तो ध्यान से देखना। अब मैं इसे मिटा सकता हूँ, ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट था, समझ आ गया होगा। अगर आपसे बी का हिस्सा पूछता तो क्या करते हैं, ये जो वन की वाली जो फोर निकली थी इस चार सौ मल्टीप्लाई कर दे, ठीक है, सोलह सौ रुपये हो जाएगा बी का। अब ध्यान से देखना, अब मैं ट्रिक बता रहा हूँ इसकी, अब मैं आपको इसकी ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ें लिख लीजिए, जैसे ए और बी था, है ना, ये था फाइव परसेंट और ये भी फाइव परसेंट, लेकिन ये था आपका पाँच साल के लिए और ये आपका था सात साल के लिए। अब हम क्या करेंगे, तो आपको क्या करना है, ये जो दर है ना फाइव परसेंट जो आपकी दर है, इसे फ्रैक्शन में चेंज करो। जब आप इसे फ्रैक्शन चेंज करेंगे तो आप देखेंगे वन अपॉन कितना ट्वेंटी, क्या हो जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी। इसके हिसाब से आप प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो बनाइए, प्रिंसिपल और अमाउंट का। तो आप देखें प्रिंसिपल आपका बीस है और एक आपका ऐड कर देंगे इंटरेस्ट, तो क्या हो जाएगा अमाउंट, यानी कि ट्वेंटी वन, ठीक है। ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट का रेशियो बन गया, ठीक है। अब मैं ट्रिक बता रहा हूँ, आपके प्रिंसिपल अमाउंट नहीं है, ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ से प्रिंसिपल अमाउंट का रेशियो बनाया, लेकिन वास्तव में प्रिंसिपल अमाउंट नहीं, यहाँ पर मैं सिर्फ किसकी बात कर रहा हूँ, ट्रिक की बात कर रहा हूँ। अब आपको क्या करना है, आपका जो भी समय है उन दोनों का डिफरेंस देख लीजिए, पाँच और सात, डिफरेंस कितना को दो, जो भी डिफरेंस आता है उससे आप क्या कर दें, इस पर पावर लगा, जो भी डिफरेंस हो। आप देखेंगे बीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ और इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ इकतालीस, यानी कि ये जो तीन हज़ार तीन सौ चौंसठ रुपये को जो विभाजित किया गया वो चार सौ और चार सौ इकतालीस के अनुपात में विभाजित किया। लेकिन हमें यहाँ से ये नहीं मालूम पड़ पा रहा कि ए कौन सा है, इसमें बी कौन सा है, यहाँ पर ए कौन सा है और बी कौन सा है। कोई बात नहीं, देखना कैसे मालूम पड़ेगा। आपने यहाँ से एक चीज़ देखी थी कि दोनों को जो अमाउंट मिल रहा था वो दोनों का अमाउंट क्या था, बराबर था। ए और बी का दोनों का अमाउंट क्या था, बराबर था। आप देखना दर दोनों की बराबर, ध्यान से समझना क्या समझा रहा हूँ, दर दोनों की क्या है, बराबर है, दर दोनों की क्या है, बराबर है। आप देख रहे हैं इसने कम समय के लिए पैसा लगाया और इसने ज़्यादा समय के लिए पैसा लगाया, इसने कम समय के लिए पैसा लगाया और इसने ज़्यादा समय के लिए पैसा लगाया, इसने कम समय के लिए पैसा लगाया फिर भी इससे अमाउंट इसके बराबर मिला। इसका मतलब है इसने पैसा ज़्यादा निवेश किया होगा, इसने पैसा ज़्यादा निवेश किया होगा। भाई जब ज़्यादा पैसा निवेश कराया, कम समय के लिए करेगा, तभी तो दोनों का अमाउंट बराबर होगा। इसने पैसा कम निवेश किया होगा और इसने क्या किया होगा, ज़्यादा। ज़्यादा क्यों? क्योंकि समय हमारा कम है लेकिन इसके बराबर ही अमाउंट उसका हो रहा है। इसका मतलब इसने निवेश ज़्यादा किया है, यानी कि ए ने निवेश ज़्यादा किया है, ए ने निवेश ज़्यादा किया है, ज़्यादा कौन सा, फोर फोर वन, यानी ये हो जाएगा आपका ए और ये हो जाएगा आपका बी। बस तो थोड़ा सा यहाँ पर भाई ध्यान देने की जरूरत है, समझने की थोड़ी सी यहाँ पर ज़रूरत है। ये आपका क्या है भाई, ट्रिक है। तो अब आपको समझ ट्रिक ये समझ आ गई होगी, लेकिन अगर मैं इस ट्रिक को पहले बताता तो शायद समझ में नहीं आती, ठीक है। अब तो हमारा वही दोबारा से कौन सा सेम प्रोसेस, इससे हम इसमें डिवाइड कर देंगे, ठीक है, अलग अलग दोनों को ऐड करेंगे, वन की वैल्यू निकल आएगी। इससे पहले जो मैंने अभी आपको बताया वही तरीका है, तो दोबारा बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करूँगा आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ नहीं आई तो मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, मैं दोबारा से फिर इसका एक छोटा सा वीडियो बना दूंगा, ठीक है, छोटा सा वीडियो इसका बना दूंगा अगर समझ नहीं आया। वैसे उम्मीद करूंगा आपको ज़रूर समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे अब हम। अच्छा, इसका सत्रह सौ चौंसठ यानी कि सी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी, फोर्टी क्या कहता है, कितने समय में एक हज़ार की राशि दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर तेरह सौ इकतीस हो जाएगी? कितने समय में? क्या दिक्कत है भाई, इस टाइप से क्वेश्चन हमने किया नहीं क्या भाई साहब? क्वेश्चन नंबर क्या था thirty two, question number thirty two. तो इसे आप अब खुद कर लेना, मैं नहीं बताऊंगा। थर्टी टू और आपका जो फोर्टी है दोनों के दोनों कैसे सेम क्वेश्चन, ठीक है, सेम क्वेश्चन नहीं बताऊँ। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी वन। मीना ने बैंक में दो लाख पचहत्तर हज़ार का कार लोन लिया। उसने आठ प्रतिशत की वार्षिक दर से ब्याज का भुगतान किया और तीन वर्ष में पूरा भुगतान कर दिया। भुगतान करते समय उसने अपना पुराना स्कूटर तथा तीन लाख पैंतीस हज़ार बैंक को अदा किए। स्कूटर का कुल मूल्य बताइए। अब क्वेश्चन को समझना, देखो आपका टॉपिक भले ही जो है Compound Interest का चल रहा है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका Compound Interest का नहीं है। क्यों? क्योंकि आप देखिए क्वेश्चन के अंदर कहीं भी चक्रवृद्धि ब्याज की बात नहीं की गई है, चक्रवृद्धि ब्याज की बात नहीं की गई है। अगर चक्रवृद्धि ब्याज ना हो तो दूसरा जो शब्द होता है वो होता है वार्षिक संयोजित, वार्षिक संयोजित। तो जब आपको वार्षिक संयोजित शब्द मिले या फिर चक्रवृद्धि मिले तभी आप कहेंगे भाई ये हमारा Compound Interest का क्वेश्चन है। लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर ना तो वार्षिक संयोजित की बात कर रहा है और ना ही क्वेश्चन के अंदर चक्रवृद्धि ब्याज शब्द दिया है। यानी आपका ये जो क्वेश्चन है वो कैसा है, Simple interest का क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन ध्यान से समझना, इसने दो लाख पिचहत्तर हज़ार का लोन लिया था। कितने का? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, दो लाख पिचहत्तर हज़ार का लोन लिया और किस दर पर लिया आप देखें आठ परसेंट पर लिया और तीन वर्ष में उसे पूरा भुगतान करना था। कितने में? तीन साल में, ठीक है। और उसने जो भुगतान जो किया किस तरीके से किया, एक पुराना स्कूटर दिया है, एक पुराना स्कूटर दिया है ना, और प्लस क्या दिया है, तीन लाख पैंतीस हज़ार रुपये दिए, तीन लाख पैंतीस हज़ार रुपये उसने दिए, तब वो उसका भुगतान कर पाया है। हमसे पूछा स्कूटर का मूल्य क्या है, तो कैसे मालूम पड़ेगा? तो पहले हमें ये तो मालूम पड़ जाए कि ये जो दो लाख पचहत्तर हज़ार है इस पर ब्याज कितना आएगा, या फिर कहें कि हमारा टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा तीन साल बाद। तीन साल बाद दो लाख पचहत्तर हज़ार का टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, मिश्रधन कितना हो जाएगा, क्या निकालना पड़ेगा? पहले इसका ब्याज निकालना हो तो ब्याज कैसे निकालेंगे, Simple interest निकालना इसका सीधा सीधा दो लाख पचहत्तर हज़ार। भाई हमारा क्या होता है, principal into rate into time upon hundred, simple interest. तो आप देखें रेट दे रखा कितना, एट परसेंट है, टाइम आपका थ्री ईयर अपॉन क्या हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। ये दो जीरो कैंसिल और आठ दिए चौबीस, भाई मल्टीप्लाई तो करना होगा, टू सेवन फाइव जीरो और यहाँ पर ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई, एट इंटू थ्री कितना ट्वेंटी फोर। जब आप इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखें चौबीस एकम जीरो, सॉरी चौबीस का जीरो जीरो और चौबीस पंजे एक सौ बीस का जीरो बारह आपका बचेगा, चौबीस गुणा सात में एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ और बारह कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी का जीरो, फिर अठारह बचेंगे, चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस और अठारह कितना हो जाएगा छियासठ, कितना हो जाएगा छियासठ, ठीक है, अड़तालीस और अठारह छियासठ बिल्कुल ठीक है। यानी इस दो लाख पचहत्तर हज़ार पर आपका छियासठ हज़ार तो ब्याज हो गया, तो अमाउंट कितना होगा, यानी कि इसमें दो लाख पचहत्तर हज़ार और ऐड कर देंगे, दो लाख पचहत्तर हज़ार और ऐड कर देंगे, आपका टोटल अमाउंट बन जाएगा जीरो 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 छः पाँच ग्यारह, सात और छः तेरह और एक चौदह और दो और एक तीन, तीन लाख इकतीस हज़ार टोटल अमाउंट बना, तीन लाख इकतीस हज़ार। यानी कि इसे तीन साल बाद कितनी राशि देनी पड़ेगी, तीन लाख इकतीस हज़ार। लेकिन उसने तीन लाख इकतीस हज़ार नहीं दिया, उसने क्या किया, एक तो स्कूटर दे दिया और तीन लाख पैंतीस हज़ार रुपये दिए। इस तीन लाख इकतीस हज़ार की जगह उसने एक तो स्कूटर दिया और तीन लाख पैंतीस हज़ार रुपये दे दिए। स्कूटर की कीमत पूछो, स्कूटर की कीमत निकाल देंगे भाई, इस तीन लाख इकतीस हज़ार में से इसे माइनस कर देंगे भाई, जो भी हमारा कैश दिया है उसे माइनस कर देंगे। तीन लाख इकतीस हज़ार में से इसने तीन लाख पैंतीस हज़ार दिया, जो आप इसमें से माइनस करेंगे तो आपको मिला कितना छः हज़ार। यानी कि अगर ये स्कूटर ना देता और तीन लाख पैंतीस हज़ार रुपये दिया तब भी इसके पास क्या रह जाता, छः हज़ार शेष रह जाते, छः हज़ार क्या रह जाते, शेष रह जाते। इसने छः हज़ार शेष ना रहने दिया, क्या कर दिया, उसके पे स्कूटर दे दिया। यानी कि स्कूटर की जो कीमत है वो कितनी है, छः हज़ार रुपये। भाई छः हज़ार की जगह तो इसने स्कूटर दिया है, यानी स्कूटर की कीमत कितनी है, छः हज़ार रुपये। सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। सेकंड ऑप्शन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी टू। सिंपल क्वेश्चन था, ज़्यादा टफ क्वेश्चन हमारा ये नहीं था। फोर्टी टू क्या कहता है, ध्यान से देखना है इसे भी। फोर्टी टू, तो फोर्टी टू हमारा कहता है दो वर्षों के बाद तीन हज़ार की राशि कितनी होगी यदि ब्याज में लगभग बारह प्रतिशत प्रति वर्ष, देखो बारह प्रतिशत प्रति वर्ष पर वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज संयोजित किया जाता है। अब देखो ये क्वेश्चन भी मेरा बताने वाला बिल्कुल भी नहीं, सच बता रहा हूँ भाई। ट्वेल्व परसेंट आपकी दर दे रखी है, इसे चेंज करें कितना हो जाएगा थ्री अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। इस प्रतिशत को भिन्न के रूप में बदलें कितना होगा थ्री पॉइंट ट्वेंटी फाइव। ये भाई आपसे आता है कि नहीं आता है? अगर नहीं आता है तो परसेंट वाले वीडियो देख लीजिए, ठीक है।
प्रतिशत है, प्रतिशत हटाएंगे हंड्रेड हो जाएगा, चार से तीन बार कैंसिल, चार से आपका कितना हो गया पच्चीस, यानी थ्री अपॉइंट ट्वेंटी फाइव। ये आपका क्या है अमाउंट सॉरी इंटरेस्ट है ब्याज, और ये आपका क्या है प्रिंसिपल यानी कि मूलधन। आप यहाँ से मूलधन और मिश्रधन का जब रेशियो निकालेंगे तो पच्चीस और अट्ठाईस, पच्चीस और अट्ठाईस बाई तीन आपका ब्याज है, तो पच्चीस में ऐड कर दें क्या बन जाएगा, मिश्रधन बन जाएगा। अब समय आप देखिए क्वेश्चन के अंदर कितना दिया है, समय दिया है दो वर्ष, समय कितना दिया दो वर्ष। पच्चीस का स्क्वायर होता है छः सौ पच्चीस, अट्ठाईस का स्क्वायर होता है हमारा कितना सात सौ चौरासी। क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है, क्वेश्चन के अंदर तीन हज़ार रुपये की राशि है, तीन हज़ार की राशि कितनी होगी दो साल में, यानी क्या पूछ रहा है, अमाउंट पूछ रहा है, मिश्रधन पूछ रहा है। मूलधन दे दिया तीन हज़ार और मिश्रधन निकालना है, मिश्रधन कितना सात सौ चौरासी, मूलधन कितना छः सौ पच्चीस। तो क्वेश्चन के अंदर जो भी उससे तुलना कर देंगे, यानी मूलधन हमारा रेशियो के हिसाब से छः सौ पच्चीस, लेकिन वास्तविक कितना है, वास्तविक कितना है तीन हज़ार। छः सौ पच्चीस की वैल्यू तीन हज़ार बनेगी, वन की वैल्यू आप देखेंगे तीन हज़ार डिवाइड बाई छः सौ पच्चीस, ठीक है। वन की वैल्यू जो भी निकली है क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछेगा उसे मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी सात सौ चौरासी के अंदर हम तीन हज़ार डिवाइड बाई सिक्स टू फाइव, ठीक है। ये आपका क्या निकला, अमाउंट निकला। क्वेश्चन के अंदर अमाउंट तो पूछा, अमाउंट कितना सात सौ चौरासी, इस सात सौ चौरासी के अंदर इसका क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, भाई आप इसे सॉल्व कर लेना, मैं इसे सॉल्व नहीं कराऊंगा, ठीक है। तो भाई थोड़ी सी कैलकुलेशन ज़रूर है और इसका जो आंसर आ रहा है वो पॉइंट में आ रहा है, लेकिन आपका कोई भी ऑप्शन नहीं है। लेकिन जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री सेवन यानी कि सैंतीस तिरसठ पॉइंट टू, सैंतीस तिरसठ पॉइंट टू, सैंतीस तिरसठ पॉइंट टू जब आप इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो मैं सॉल्व नहीं करा रहा भाई, आप खुद कर लेना। यानी कि आपका जो आंसर होगा फर्स्ट हो जाएगा सैंतीस तिरसठ, ठीक है, लगभग में आएगा। और इसका भाई कोई तरीका नहीं है भाई, हमें ये इसी तरीके से करना होगा। तो क्वेश्चन हमारा टफ बना दिया, किसकी वजह से, कैलकुलेशन की वजह से, सिर्फ कैलकुलेशन की वजह से। और मैंने भी इसी तरीके इसी वजह से दोबारा बताया आपको, हालांकि आप करते तो हो सकता शायद कहते हमारा तो आंसर पॉइंट में आ रहा है, लेकिन हमारा ऑप्शन कोई पॉइंट में है नहीं, तो आपको घबराना नहीं है, पॉइंट मारा कोई बात नहीं, ठीक है। और इस Compound Interest के अंदर इसी तरीके बहुत सारे क्वेश्चन है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी थ्री। सत्या ने फिक्स डिपॉजिट में कुछ रकम का निवेश किया, परिपक्वता पर उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी यदि उसने बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज पर चौदह हज़ार पाँच सौ छः माह की समय अवधि के लिए तिमाही चक्रवृद्धि दर पर निवेश किया। अब भाई ये सारे के सारे सिंपल क्वेश्चन, सच बता रहा हूँ। अब यहाँ पर भाई छमाही की जगह क्या दे दिया, तिमाही दे दिया। और इस टाइप के क्वेश्चन मैंने कल वाली क्लास में काफ़ी कराए थे, तो सिर्फ इसका सिंगल क्वेश्चन बताऊंगा, आगे से क्वेश्चन आएगा नहीं बताऊंगा, ठीक है, आप खुद सॉल्व करना, ठीक है, क्योंकि सेम क्वेश्चन मेरे बताने का भाई कोई मतलब नहीं है। तो आप देखेंगे तिमाही की बात कर रहा, तिमाही के लिए मैंने क्या बताया था, दर को क्या करते हैं फोर से डिवाइड करते हैं, दर को क्या करते हैं फोर से डिवाइड, दर आपकी कितने ट्वेंटी परसेंट, फोर से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा फाइव परसेंट, कितना हो जाएगा फाइव परसेंट। और आपका जो समय होता है उसे हम क्या करते हैं चार से मल्टीप्लाई। और एक बात ध्यान रखना, वार्षिक समय को चार से डिवाइड करते हैं और इसी तरीके से वार्षिक समय को हम फोर से मल्टीप्लाई। वार्षिक समय तो आप देखेंगे समय कितना आपका छः महीने है ना, हाँ छः महीने, और इसे फोर से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। लेकिन वार्षिक समय होना चाहिए, ये आपका वार्षिक नहीं, ये आपका क्या महीना है, तो महीने को हमें क्या करना होगा, वर्ष में चेंज करना होगा, ईयर में चेंज करना होगा। और ईयर में चेंज करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, ट्वेल्व से डिवाइड, ठीक है। चार से तीन बार कैंसिल, तीन से आपका दो बार कैंसिल, यानी कि आपकी क्या बनेंगे, दो छमाही बन जाएंगे, सॉरी दो तिमाही बन जाएंगे, ठीक है। यानी कि दो वर्ष आपका क्या बन जाएगा, समय बन जाएगा। अब तो कोई बात ही नहीं भाई, क्वेश्चन के अंदर मूलधन दे दिया है और पूछा क्या है, क्वेश्चन के अंदर पूछा है कुछ रकम का निवेश किया पर तो उसे कितनी धनराशि प्राप्त होगी, यानी कि मिश्रधन पूछ रहा है, ठीक है। क्या पूछ रहा है, मिश्रधन। तो क्या करेंगे, इस फाइव परसेंट को फ्रैक्शन में चेंज करेंगे और फाइव परसेंट फ्रैक्शन चेंज करेंगे कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट ट्वेंटी। अब तो भाई आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस हो जानी चाहिए कि फाइव परसेंट बहुत सारे क्वेश्चन आ गए, तो आप इसे डायरेक्ट ट्वेंटी और ट्वेंटी वन भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके ज़रूरी नहीं बार बार हम लिखें, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, भाई ट्वेंटी आपका मूलधन, एक आपका ब्याज, मिश्रधन कितना बन जाएगा, इक्कीस बन जाएगा। आप देखेंगे समय, समय कितना दो साल, यानी कि हम दो की घात बना देंगे, बीस का स्क्वायर हो जाएगा चार सौ, इक्कीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस। क्वेश्चन के अंदर मूलधन दे दिया, कितना मूलधन दिया है चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये, कितना चौदह हज़ार पाँच सौ मूलधन, मूलधन यहाँ कितना चार सौ, यानी कि इस चार सौ की जो वैल्यू बनेगी वो कितनी बनेगी चौदह हज़ार पाँच सौ बनेगी। यहाँ से आप वन की वैल्यू निकालेंगे, दो जीरो आपके कैंसिल हो जाएंगे, वन की वैल्यू निकलेगी एक सौ पैंतालीस डिवाइड बाई फोर। वन की वैल्यू जो भी निकले क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछेगा उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा मूलधन, क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा मूलधन, मूलधन कितना चार सौ इकतालीस, तो चार सौ इकतालीस के अंदर हम इस एक सौ पैंतालीस बटे चार से मल्टीप्लाई कर देंगे। देख रहे हो ये भी हमारी कैलकुलेशन क्या कर दी, टफ कर दी। अब आप देखिए इसका मल्टीप्लाई करेंगे फिर फोर से डिवाइड करेंगे, इसमें ना हम कर सकते ना कुछ तुम कर सकते, सीधा सीधा आपको मल्टीप्लाई करना होगा, फोर से डिवाइड करना होगा, तो इससे हम नहीं करेंगे आप ही करेंगे, ठीक है। आप देखेंगे इसका जो आंसर आएगा ये भी लगभग में आएगा, तो आप देख लेना पॉइंट में आएगा, और इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है, पंद्रह नौ सौ छियासी पॉइंट पच्चीस। सॉल्व कर लेना भाई। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी फोर चवालीस, कर लेना भाई, ठीक है। तो अब तिमाही वाला क्वेश्चन अब मैं नहीं कराऊंगा, ठीक है, अब मैं नहीं कराऊंगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी फोर, नेहा की आठ हज़ार की राशि एक निश्चित साधारण ब्याज दर पर तीन वर्षों के बाद नौ हज़ार दो सौ होगी। आठ हज़ार की राशि है, आठ हज़ार की राशि है और कितनी होगी नौ हज़ार दो सौ। इस टाइप से अभी हमने क्वेश्चन किया था, और कितने साल में होगी, तीन साल में। मार्कर चेंज कर दूँ थोड़ा सा। आगे क्या था, यदि ब्याज दर दो प्रतिशत बढ़ जाती तो उसे कितनी राशि प्राप्त होती, दो प्रतिशत दर और बढ़ जाए। तो आप देख रहे हैं सिंपल ही क्वेश्चन है ये भी। तो हम क्या करेंगे, इस आठ हज़ार पर, इस आठ हज़ार पर राशि चेंज तो कर नहीं रहा हमारा, देखना देखना एक बार, हाँ, एक साधारण ब्याज दर पर तीन वर्षों का नौ दो सौ हो जाती, यदि ब्याज दर दो परसेंट बढ़ जाती तो उसे कितनी राशि प्राप्त होती। क्वेश्चन के अंदर मूलधन चेंज नहीं हो रहा, हमारी दर में परिवर्तन हो रहा और दर आपकी कितनी बढ़ जाती है, दो प्रतिशत की क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। हम क्या करेंगे, इस दो प्रतिशत की वृद्धि होने की वजह से हम निकाल लेंगे सीधा सीधा कि ब्याज में कितनी वृद्धि हो जाएगी, ब्याज में कितनी वृद्धि हो जाएगी। Simple interest है हमारा आठ हज़ार गुणा दर हमारी दो है, समय कितना तीन साल, अपॉन क्या हुआ हंड्रेड, भाई मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। आप देखिए यहाँ से जो ब्याज में जो वृद्धि होगी तीन दूनी छः, छः अट्ठे अड़तालीस, यानी कि चार सौ अस्सी रुपये उसके ब्याज में क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी। क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि उसे कितनी राशि प्राप्त होगी। पहले उसे मिल रहे थे कितने, नौ हज़ार दो सौ रुपये, अब कितने मिलेंगे भाई, चार सौ अस्सी एक्स्ट्रा मिलेंगे, चार सौ अस्सी एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो आप देखिए नौ हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, कितने, नौ हज़ार छः सौ अस्सी। बस ये सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। आप देखिए कौन सा हो जाएगा, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 45। इससे ध्यान से समझना, क्वेश्चन की लैंग्वेज बहुत लंबी है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर दम बिल्कुल भी नहीं भाई, बिल्कुल दम नहीं इस क्वेश्चन के अंदर, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पर आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना होगा, ठीक है, घबराना नहीं है, आसान क्वेश्चन है बहुत। और आप देखना क्वेश्चन भले बड़ा हो लेकिन इसका आंसर में भी दम नहीं है भाई, पैसों में आंसर आ रहा है, ठीक है, बहुत ही छोटा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन को समझिए ध्यान से। दो सौ रुपये की धनराशि को एक साल के लिए एक योजना में निवेश किया गया जिसमें दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की पेशकश की गई थी, ब्याज में वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज चक्रवृद्धि की गई। अब क्वेश्चन ध्यान समझना, आपकी दो सौ रुपये की राशि एक योजना के अंतर्गत निवेश किया गया और इस पर बोला गया कि दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की पेशकश की गई थी, दस प्रतिशत साधारण ब्याज की पेशकश की गई थी, लेकिन वहां साधारण ब्याज नहीं हुआ, क्या हुआ, चक्रवृद्धि ब्याज। क्या हुआ, चक्रवृद्धि ब्याज हुआ। तो देखना ध्यान से, एक वर्ष के लिए चाहे वो साधारण ब्याज हो चाहे वो चक्रवृद्धि ब्याज हो, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता, चाहे साधारण हो चाहे चक्रवृद्धि ब्याज हो, एक साल का क्या रहता है, बराबर रहता है, ठीक है। आगे क्या कहा इसने, दो सौ रुपये की अन्य धनराशि, अब देखो पहले भी आपकी दो सौ की थी, ये आपकी पहली स्कीम, और दूसरी योजना के अंदर भी आपकी दो सौ रुपये की राशि है, प्रिंसिपल चेंज नहीं हो रहा है। दो सौ रुपये की अन्य धनराशि को दस प्रतिशत वार्षिक दर पर एक योजना में एक साल के लिए निवेश किया गया था, परंतु ब्याज में अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि की गई। अब देखो दस परसेंट जो है चक्रवृद्धि ब्याज पर किया गया था, लेकिन चक्रवृद्धि ना होकर के क्या हुआ, अर्धवार्षिक हो गई। सॉरी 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 सॉरी, चक्रवृद्धि तो है, वार्षिक ना होकर अर्धवार्षिक हो गई। क्या हो गई, अर्धवार्षिक। दस प्रतिशत वार्षिक है, लेकिन हमें जो ब्याज हमें इसके अंदर जो ब्याज मिला वो कैसे मिला है, अर्धवार्षिक के हिसाब से मिला, अर्धवार्षिक के हिसाब से। और यहाँ क्या है हमारा दस प्रतिशत वार्षिक था। थोड़ा सा समझिए, अच्छे से क्लियर करते हैं, ऐसे समझना। जैसे आपने दो सौ रुपये एक योजना के अंतर्गत और दो सौ रुपये एक योजना के अंतर्गत निवेश के, ध्यान समझिए, दो सौ रुपये एक योजना के अंतर्गत और दो सौ रुपये एक अन्य योजना के अंतर्गत आपने यहाँ पर दस प्रतिशत के हिसाब से और चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से एक वर्ष के लिए किया, ठीक है। यही दो सौ रुपये आपने किसी अन्य योजना के अंतर्गत दस प्रतिशत वार्षिक है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर तो वार्षिक है, लेकिन आपको जो ब्याज मिलता है वो अर्धवार्षिक के हिसाब से मिलता है। अर्धवार्षिक से मतलब है यानी कि हर छः महीने बाद आपको ब्याज मिलता है, और इस पहली वाली योजना के अंतर्गत क्या है, एक साल बाद ब्याज मिलता है, और यहाँ पर आपको हर छः महीने बाद ब्याज मिलता है। तो अर्धवार्षिक जब आ गया तो हम क्या करेंगे, अर्धवार्षिक के अंदर दर को करते हैं आधा, दर को करते हैं आधा, समय को करते हैं दुगना, यानी कि यहाँ तो इसको एक ही बार ब्याज मिलेगा, लेकिन यहाँ उसको एक वर्ष में दो बार ब्याज मिल जाए। क्यों? क्योंकि अर्धवार्षिक की बात कर रहा है, यानी कि हाफ ईयरली की बात कर रहा है, यानी कि छः महीने बाद ब्याज मिल जाता है। तो इसे छः छः महीने बाद दो बार ब्याज मिल जाएगा एक साल में, और इसे सिर्फ एक ही बार ब्याज मिलेगा पहली वाली योजना के अंतर्गत, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है दूसरी योजना के तहत अर्जित ब्याज कितना अधिक होगा, ये दूसरी योजना के अंतर्गत इसे कितना ब्याज अधिक मिलेगा। तो देखना क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताना इस पहली वाली योजना के अंतर्गत प्रभावी दर क्या होगी, प्रभावी दर क्या होगी, तो आप देख रहे हैं सीधा सीधा भाई एक साल का है दस परसेंट है, तो हमारा क्या रहेगा, प्रभावी दर इसकी दस ही परसेंट रहेगी क्योंकि एक वर्ष है, ठीक है। यहाँ इसकी प्रभावी दर क्या होगी, यहाँ इसकी प्रभावी दर क्या होगी, तो ये प्रभावी दर भाई से मैंने पहली क्लास में आपको क्लियर कर दी थी, ठीक है। तो दो वर्ष के लिए अब देखो यहाँ हमारी दर क्या हो जाएगी, दर को कर देंगे इस कंडीशन दूसरी योजना में आधा, यानी दस का आधा यानी फाइव परसेंट, और आपका जो समय है वो कितना हो जाएगा भाई एक वर्ष है तो एक वर्ष है, दो से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि समय आपका कितना बन जाएगा दो वर्ष। तो दो वर्ष के लिए मैं प्रभावी दर आपको बताई थी two R plus R square upon hundred, ये दो साल के लिए मैंने प्रभावी दर के लिए फॉर्मूला बताया था। आर क्या आपकी दर है, तो दर कितनी होगी पाँच, तो आप देखें पाँच दूनी दस प्लस पचम पच्चीस और पच्चीस डिवाइड बाई कितना हो गया हंड्रेड। आप देखें इससे हंड्रेड से डिवाइड करेंगे यहाँ पॉइंट आ जाएगा, यानी कि ten point two five percent इसकी प्रभावी दर निकलेगी, ten point two five percent, ten point two five percent प्रभावी दर। तो आप देख रहे हैं ये ten point two five percent क्यों हो गया भाई, ये हमारा ten point two five percent क्यों हो गया, क्योंकि यहाँ पर हमारी बात किसकी कर रहा है, अर्धवार्षिक की बात कर रहा है, इसकी वजह से हमारी जो प्रभावी दर है दस से कितनी होगी टेन पॉइंट टू फाइव हो गई। अब आप देख रहे हैं अच्छा इसे मिटा दिया, चलो कोई बात, नोट कर लिया होगा ना ये, ठीक है, ये आपने नोट तो कर ही लिया होगा, अगर नहीं किया है तो वीडियो को रोक के दोबारा बैक करिए, दोबारा से नोट कर लीजिए, ठीक है, कोई बात नहीं, सब कुछ आपके हाथ में। अब देखना, एक योजना में दस परसेंट और दूसरी योजना में कितना, ten point two five percent. तो आप देख रहे हैं हमारे प्रिंसिपल में तो कोई परिवर्तन है नहीं, मूलधन में तो कोई परिवर्तन है नहीं। क्वेश्चन के अंदर पूछा कि दूसरी योजना के अंतर्गत उसे कितना ब्याज अधिक मिलेगा, तो वह जितना परसेंट ब्याज आपकी जो दर है, जितनी प्रतिशत दर आपकी अधिक होगी उतना ही ब्याज अधिक मिलेगा। भाई यहाँ दस दस परसेंट, यहाँ आपका टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट, तो आपकी जो दर जितनी भी प्रतिशत अधिक होगी उतना ही पैसा उससे अधिक मिलेगा। तो आप देखें आपकी जो दर है वो कितनी अधिक है, आप देख रहे हैं पॉइंट टू फाइव परसेंट दर अधिक है, पॉइंट टू फाइव परसेंट दर अधिक है। तो हम क्या कर देंगे, सीधा सीधा दो सौ रुपये का क्या निकाल देंगे, सीधा सीधा दो सौ रुपये का पॉइंट टू फाइव परसेंट निकाल देंगे, परसेंट आएंगे नीचे हंड्रेड हो जाएगा, दो जीरो कैंसिल, दो गुणा पाँच में करेंगे, यानी कि पॉइंट फाइव जीरो रुपये, पॉइंट फाइव जीरो रुपये। लेकिन आपका आंसर पॉइंट फाइव जीरो रुपये कोई भी नहीं है, आपका आंसर किस में आ रहा है, पैसे में आ रहा है, ठीक है। तो पैसे बनाने के लिए क्या करना होगा, सौ से मल्टीप्लाई करना होगा। जब सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे पॉइंट के बाद आपके दोनों जीरो कैंसिल, यानी आपका आंसर हो जाएगा कितना, पचास पैसे, कितना, पचास पैसे। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो उम्मीद करूँगा आपको ज़रूर समझ आया होगा। अगर समझ नहीं आया है अब भी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, या फिर telegram channel पर भी आप जो अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो जो भी साथी पहले से जुड़े हुए हैं अच्छी बात है, और जो लोग नहीं जुड़े हैं तो एक बार सभी लोग telegram channel से जुड़ जाएं। जो अपना यूट्यूब चैनल का नाम है Rahul Oda mathematics classes, वही आपके YouTube channel sorry Telegram channel का भी नाम है, ठीक है, सेम नाम है। तो telegram channel को आप जो है सर्च कर लीजिए, या फिर मैंने telegram channel का डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया है, वहाँ से भी आप जो है telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और telegram channel से आपको Pdf भी मिलती रहती हैं और आप अपना डाउट भी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अब हम देखेंगे 46। 46 क्या कहता है, मनोज ने सालाना पाँच प्रतिशत वार्षिक रूप से संयोजित करने पर तीन साल के लिए एक निश्चित जमा योजना में पंद्रह सौ रुपये का निवेश किया। मनोज को सावधि जमा की परिपक्वता पर कितनी राशि मिलेगी? यार हमें नहीं लगता अब ये क्वेश्चन बताने वाला, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई। इस टाइप से कई क्वेश्चन कर दिए, देखो हमें समय भी दे दिया, दर भी दे दी, मूलधन भी दे दिया। क्वेश्चन के अंदर क्या पूछा, मिश्रधन पूछा है, तो क्या दिक्कत है, दर को क्या करेंगे, भिन्न के रूप में बदलेंगे, उसके बाद वहाँ से रेशो बनाएंगे मूलधन मिश्रधन का, जो भी समय उसकी घात बना देंगे। भाई आप इसे करना, अब मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है, सेम क्वेश्चन है आप, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, धूम्रपान के खिलाफ एक गहन अभियान के कारण पिछले वर्षों के सापेक्ष एक क्षेत्र में धूम्रपान करने वालों का प्रतिशत हर साल दस प्रतिशत गिर रहा है। हर साल दस परसेंट धूम्रपान करने वालों क्या है, गिर रहा है हर साल, ठीक है, परसेंटेज। यदि वर्तमान में धूम्रपान करने वालों की संख्या आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस है, तो तीन साल पहले की संख्या कितनी थी? अभी यानी कि वर्तमान में कितनी है, सॉरी <laughs> वर्तमान में कितना है, आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस, आठ हज़ार आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस। ये पूछ रहा पहले कितना था, पहले कितना था, पहले कितना था। तो मुझे एक चीज़ बताइए, बस एक छोटी सी बात कि पहले कम हो या ज़्यादा, बस इतना बताइए, पहले कम होगा या ज़्यादा। आप देख रहे हैं हर साल दस परसेंट कम हो रहा है, अभी आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस है, हर साल दस परसेंट कम हो रहा है, अभी आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस, इसका मतलब पहले ज़्यादा होगा। भाई हर साल क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो पहले क्या होगा ज़्यादा और अभी हमारा क्या होगा कम, ठीक है भाई हर साल दस परसेंट क्या हो रहा है, कम हो रहा है। क्या करेंगे, सीधा क्वेश्चन है, दस परसेंट के हिसाब से गिर रहा है, ठीक है, कितना दस परसेंट के हिसाब से, तो क्या करेंगे दस परसेंट को हम क्या करेंगे फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। आप देखेंगे एक बटे दस कितना होता है, एक बटे दस। अब आप देखें कमी हो रही है तो ऊपर वाला नंबर आपका क्या बन जाएगा, कमी। अगर ये वृद्धि होती तो वृद्धि बनती, कमी है तो कमी, और आपकी ये क्या होगी, आपकी मूल संख्या। यानी कि अगर पहले दस थी, अगर पहले दस थी उसमें एक की कमी हो जाएगी तो अब कितनी हो जाएगी, नाइन। पहले दस थी तो अब कितनी हो जाएगी, नाइन। भाई एक की कमी हो गई, पहले दस थी एक की कमी होगी तो अब कितनी हो जाएगी, नौ। यानी वर्तमान में नाइन रहेगा और अभी कितना, और पहले कितना था, दस था, ठीक है। अब क्वेश्चन का समय और देख लेना, समय कितना, समय दिया है तीन साल, समय कितना, तीन साल। तो जो भी समय उसकी हम क्या बना देंगे, यहाँ पर घात बना देंगे। दस का क्यूब हो जाएगा एक हज़ार और नाइन का क्यूब हो जाएगा सात सौ उनतीस, यानी कि सात सौ उनतीस वर्तमान का और तीन साल पहले कितना था हमारा एक हज़ार। अगर दो साल होता तो स्क्वायर कर देते, चार साल होगा तो चार की घात लगा देंगे। ये आपका तीन साल पहले था और वर्तमान में कितना है, सात सौ उनतीस। और वर्तमान की संख्या कितनी दे रखी है, आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस, यानी कि यहाँ से इस सात सौ उनतीस की जो वैल्यू बनेगी, सात सौ उनतीस की जो वैल्यू बनेगी आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, वन की वैल्यू निकालेंगे तो ये आपका कैंसिल है, बारह नंबर एक सौ आठ, बारह दो चौबीस, चौबीस, हाँ है हुआ कैंसिल नहीं हुआ भाई, सात सौ उनतीस होगा ना, ठीक है ना, नाइन का क्यूब इक्यासी, हाँ सात सौ उनतीस होगा। आठ हज़ार चार सौ अड़तालीस है देखना, आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस किधर गया, किधर गया, किधर गया, खो मत भाई, आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस ये बिल्कुल ठीक है। देखना बारह बार कैंसिल नहीं होगा, बारह नंबर एक सौ आठ, दस बचेंगे, बारह दो चौबीस, चौबीस और दस, ओहो ये गलत लिख दिया है भाई, ठीक है, ये गलत लिख दिया है, तभी तो मैं कह रहा है कैंसिल तो हो नहीं रहा ये, आठ हज़ार सात सौ अड़तालीस, ये अब हो जाएगा, अब आपका ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। बारह बार देख रहे हो एक डिजिट से हमारा कितना हेरफेर हो गया, चार पहले लग गया, सात बाद में, है ना। तो वन की वैल्यू कितनी होगी बारह, वन की वैल्यू जो भी निकले क्वेश्चन के अंदर जो भी पूछा वहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे। पहले का पूछा, पहले कितना एक हज़ार, इस बारह का मल्टीप्लाई कहाँ कर देंगे एक हज़ार में, तो एक हज़ार इंटू बारह यानी पहले जो संख्या थी वो कितनी थी बारह हज़ार, कितनी थी बारह हज़ार, ठीक है। ये सिंपल सा क्वेश्चन है आपका। आप देखें कौन सा हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। तो देखो ये जो क्वेश्चन है ना आपका, जैसे जनसंख्या वृद्धि वाले या फिर जनसंख्या कमी वाले, वहीं से क्वेश्चन ये लिया गया आपका। या फिर आप देखते हैं कि हर साल किसी मशीन की कीमत जो कम हो जाती है ज़्यादा हो जाती है, या फिर किसी शहर की संख्या जनसंख्या हर साल वृद्धि होती है कमी होती है, तो वहीं से आपका ये क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। उसी टाइप का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी एट, फोर्टी एट का कहता है सीता ने प्रतिवर्ष दस प्रतिशत पर एक लाख अस्सी हज़ार सामान्य ब्याज दर पर उधार लिया, उसी दिन उसने उस राशि को सालाना चक्रवृद्धि ब्याज दर पर अपने दोस्त को दे दिया। अब देखो कितनी चालाकी की इसने, दस परसेंट पर लिया। कोई ये धोखेबाज दोस्त है भाई, ये आ, ये आपका कैसा है, <laughs> कोई धोखेबाज दोस्त है, दस परसेंट पर इसने उधार लिया था और चक्रवृद्धि ब्याज पर दे रहा है। इसने दस परसेंट साधारण पर लिया है और दस प्रतिशत Compound Interest पर किसी और को उधार दे रहा है। कितनी चालाकी देख रहे हो, बहुत चालाकी है। और कितना लिया है एक लाख अस्सी हज़ार, कितना एक लाख अस्सी हज़ार। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा है चक्रवृद्धि ब्याज दर अपने दोस्त को दे दी, दो साल के अंत में उसे कितने रुपए का लाभ होगा। लाभ तो होगा ही होगा भाई, साधारण ब्याज पर उधार लिया और चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार दे रहा है। तो मुझे बताना, मैं यहाँ से पूछूं दो साल के लिए, दो वर्ष के लिए, भाई समय दो साल है, दो साल के लिए Simple interest का जो प्रभावी जो दर होगी वो कितनी होगी, प्रभावी दर। तो मैंने आपको बताया था Simple interest के अंदर से प्रभावी दर जब निकालते हैं तो सीधा सीधा हम रेट और टाइम का मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी कि टेन परसेंट इंटू टू यानी कि ट्वेंटी परसेंट, कितना ट्वेंटी परसेंट, यानी कि दो वर्ष की जो उसकी दर प्रतिशत है वो कितनी होगी, बीस प्रतिशत होगी। इसी तरीके से मैं आपको इसका Compound Interest का निकालना चाहूँ, Compound Interest के लिए प्रभावी दर निकालना चाहूँ तो उसके लिए मैंने आपको क्या बताया था, उसके लिए फॉर्मूला लिखाया था मैंने two R plus R square upon hundred, ठीक है। तो Compound Interest के लिए दो साल के लिए हमारा फार्मूला ये होता है। Simple interest के लिए हम डायरेक्ट रेट और टाइम का क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई, लेकिन Compound Interest के अंदर ऐसा हम नहीं कर सकते। अब क्या करेंगे, यानी टेन है तो टेन यहाँ पर रखेंगे, दस दूनी बीस और दस का स्क्वायर सौ बट्टे सौ कितना एक हो जाएगा, बीस और एक कितना इक्कीस, इससे आप सॉल्व कर लेना कितना होगा ट्वेंटी वन परसेंट। आप देख रहे हैं यानी कि इसने दो साल के लिए बीस परसेंट पर उधार लिया था और दो साल के लिए इसने इक्कीस परसेंट पर उधार दिया। तो इतना भी धोखेबाज नहीं यार, थोड़ा बहुत तो कम आएगा ना, बीस पर लिया है उधार, इक्कीस पर दे रहा है तो इतना कोई खास ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा रहा है, इतना तो चलता है, कोई बात नहीं।
बीस पर लिया, इक्कीस पर उधार दिया, तो कितना फायदा हो रहा है? आप देख रहे हैं एक प्रतिशत का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। कितने का? एक प्रतिशत का लाभ हो रहा है। किस पर हो रहा है? एक लाख अस्सी हज़ार पर। क्वेश्चन के अंदर यही तो पूछा है कितने का लाभ हुआ। तो हम क्या करेंगे, इस एक लाख अस्सी हज़ार का, एक लाख अस्सी हज़ार का थोड़ा सा इधर कर देता हूँ मैं, एक लाख अस्सी हज़ार का हम क्या करेंगे, एक परसेंट निकाल देंगे, नीचे हंड्रेड, दो जीरो आपके कैंसिल, यानी कि अट्ठारह सौ रुपये कमाई। यार काफ़ी कमा लिए फिर भी, पर यार एक दो साल में कमाए क्या काफ़ी, कुछ नहीं है ना, अठारह सौ रुपये। तो कोई नहीं, बढ़िया दोस्त है यार, हम गलत समझ रहे थे इसे ना, पर गलत नहीं है यार, क्योंकि भाई किसी से उधार लेके आया, इसने भी तो रिस्क लिया है, और क्या पता दोस्त ऐसा निकला है वापस ही ना दे तो फिर, तो अठारह सौ रुपये पर रिस्क लिया है, तो अच्छा दोस्त है, धोखेबाज नहीं है। तो कभी किसी को भाई इतनी जल्दी जज नहीं करना चाहिए ना, तुरंत ही थोड़ा सा उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, ये मेरा थोड़ा प्रैक्टिकली भी है कि जैसे किसी इंसान से हमने कुछ बोला और उसने नहीं किया है, उसका कोई जवाब नहीं मिला, तो हम उसके बारे में बहुत जल्दी नेगेटिव सोचने लग जाते हैं कि यार शायद यार उसने हमारे बारे में <laughs> कोई जवाब नहीं दिया, इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। भाई ऐसा भी तो हो सकता है कि उसके पास भाई कुछ मजबूरी हो जिसका आपका, जिस वजह से आपको वो जवाब नहीं दे पा रहा। तो कभी भी इंसान को बहुत जल्दी जज नहीं करना चाहिए, ठीक है, उसके बारे में पूरी अच्छी तरीके से जान लेना ज़रूरी है। तो हमारा ये क्वेश्चन भी हम इसे गलत समझ बैठे, कोई बात नहीं, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन क्या कहता है, मणि आठ सौ रुपये एक बैंक में जमा करता है जिस पर इसे पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज मिलता है। यदि ब्याज की गणना वार्षिक तौर पर की जाती है, वार्षिक तौर से क्या मतलब है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज पर, ठीक है, दो साल बाद उसके खाते में कितनी राशि हो जाएगी। यार क्या है यार, कुछ नहीं यार, सिंपल क्वेश्चन है। कितना दर है, फाइव परसेंट है, फाइव परसेंट चेंज करेंगे, वन पॉइंट ट्वेंटी डायरेक्ट लिख रहा हूँ, प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो कितना बनेगा, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन, ठीक है, इतना कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। समय दो साल दिया, घात पर लगा देंगे दो की, बीस का स्क्वायर चार सौ और इक्कीस का स्क्वायर कितना, चार सौ इकतालीस। क्वेश्चन के अंदर मूलधन दे दिया कितना, आठ हज़ार, मूलधन यहाँ कितना चार सौ, चार सौ की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, चार सौ की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, आठ हज़ार हो जाएगी, ठीक है। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, वन की वैल्यू कितनी निकलेगी, बीस निकलेगी, ठीक है, दो जीरो कैंसिल और चार से आपके बीस पर कैंसिल, वन की वैल्यू कितनी ट्वेंटी। क्वेश्चन के अंदर मिश्रण पूछा है तो मिश्रण कितना है चार सौ इकतालीस, ट्वेंटी का मल्टीप्लाई कर देंगे, आपको देखने को मिलेगा आठ हज़ार आठ सौ बीस रुपये, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन थोड़ा सा फास्ट कर दिया है क्योंकि इस टाइप के हम कई क्वेश्चन कर चुके हैं, यानी कि आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी। अब क्या करूँ यार, कितने क्वेश्चन छुड़वाऊँ, अब छुड़वाऊँगा तो आप कहेंगे पढ़ाई क्या रहे हो, सब छुड़वा ही दो, बेवजह मुझे बताने पड़ रहे हैं क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन हमने कई कर लिए हैं भाई। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी, यदि ब्याज की गणना वार्षिक की जाती है, 2000 की राशि 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर तीन वर्ष पर लगभग कितनी हो जाएगी? भाई अब कर लेना, अब नहीं बताऊंगा भाई, किसी भी हाल में नहीं बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 51, एक व्यक्ति 9% के सालाना, हाँ इसका आंसर बता देता हूँ, सेकंड ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, two six six two. Fifty one कहता है एक व्यक्ति 9% के सालाना साधारण ब्याज दर पर तीन हज़ार दो सौ रुपये लेता और उसे दस प्रतिशत सालाना चक्रवृद्धि ब्याज दर पर बैंक में जमा कर देता है। तीसरे साल के अंत में उसके धन में कुल कितनी वृद्धि होगी? अब देखो इसने जो है नौ प्रतिशत नौ प्रतिशत साधारण ब्याज पर लिया और दस प्रतिशत पर इसने क्या दे दिया, उधार दे दिया, ठीक है। नाइन परसेंट पर लिया, दस परसेंट पर दिया, लेकिन Simple interest पर लिया है और Compound Interest पर ये जमा कर रहा है। ऐसे ये देखना, Simple interest सालाना साधारण ब्याज पर लिया है और सालाना चक्रवृद्धि ब्याज पर बैंक में जमा कर देता। तीसरे साल के अंत तक उसे उसके धन में कुल कितनी वृद्धि होगी, उसके धन में कुल कितनी वृद्धि होगी, यानी कि हमें निकालना है कि नाइन परसेंट पर जो दिया, सॉरी उधार लिया, उसको दस परसेंट लिया, तो हम यहाँ से क्या निकालेंगे कि यहाँ से इसने कितने परसेंट ज़्यादा पर दिया। तो कैसे निकालेंगे इसकी प्रभावी दर। तो जब आप इसकी प्रभावी दर जब निकालेंगे, भाई समय कितना तीन साल है, समय कितना तीन साल है, तो तीन साल के लिए Simple interest के लिए प्रभावी दर क्या होगी, सीधा सीधा क्या करेंगे, टाइम और रेट का मल्टीप्लाई, यानी कि ट्वेंटी सेवन परसेंट, कितना ट्वेंटी सेवन परसेंट, ठीक है। और इस Compound Interest के लिए दस परसेंट है और तीन साल के लिए, इसके लिए प्रभावी दर क्या होगी, इसके लिए प्रभावी दर होगी thirty three point one percent. कैसे होगी, क्यों होगी, ये सारी चीज़ें भाई साहब आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, अब मैं दोबारा यहाँ पर नहीं बताऊंगा। तो तीन साल के लिए भी मैंने प्रभावी दर आपको निकालना बताया था, तो भाई आप सेकंड क्लासेस की ज़रूर देख लें, ठीक है। चलिए अब देखना, हाँ क्या बता रहा था मैं, यानी कि इसने 27 परसेंट पर उधार लिया था तीन साल के लिए और 33.1 परसेंट पर इसने बैंक में जमा किया। तो बताने से कितने परसेंट का फायदा हो रहा है, यानी कि सत, इस 33.1 में से इसे माइनस करेंगे, यानी कि 6.1 परसेंट का इसे क्या हो रहा है, फायदा हो रहा है। 6.1 परसेंट का इसे क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। और ये 6.1 परसेंट का जो लाभ हो रहा है यही उसके उसमें क्या हो जाएगी, मूलधन में, यानी कि क्या होगी, वृद्धि होगी, ठीक है। और मूलधन कितना है आप देख रहे हैं बत्तीस हज़ार। भाई इसे जो फायदा होगा वो कितने का होगा, 6.1 परसेंट का होगा। 6.1 परसेंट का भाई 27 परसेंट पर इसने किसी और से लिया है और 33.1 परसेंट पर ये जमा किया, तो भाई जिसने जिससे इसने लिया उसे वापस भी तो करेगा, तो इससे जो कुल मिला के जो फायदा होगा वो कितना होगा, 6.1 परसेंट का होगा, ठीक है। तो बत्तीस हज़ार into direct six point one percent निकाल देंगे, ठीक है, अपॉन हंड्रेड। आप देखें दो जीरो कैंसिल और आपका एक यहाँ से कैंसिल, यानी कि थर्टी टू और सिक्सटी वन का मल्टीप्लाई करेंगे, एक दो दो, देखना टू है किसी ऑप्शन लास्ट में, टू है कोई ऑप्शन लास्ट वाला, टू किधर गया, क्वेश्चन ही गायब हो गया भाई, कौन सा था हमारा ये टू है, सेकंड ऑप्शन है एक हज़ार नौ सौ बावन, मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं, कौन सा होगा वन नाइन फाइव टू, यानी कि उससे उन्नीस सौ बावन रुपये का क्या होगा फ़ायदा होगा, यानी कि उसके धन में जो कुल वृद्धि होगी वो कितने की होगी भाई, उन्नीस सौ बावन रुपये की, ठीक है, सेकंड ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी टू, फिफ्टी टू क्या कहता है इसे भी ध्यान से देखना, फिफ्टी टू और फिफ्टी टू तो आपका बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्योंकि Simple Interest का है तो सिंपल तो होगा ही होगा, ठीक है। क्या कहता है, जेड ने चार वर्ष बाद दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज सहित दस हज़ार नौ सौ बीस रुपये चुकाए, उसने कितने रुपए उधार लिए थे, यानी कि मूलधन पूछ रहा है। मिश्र क्वेश्चन के अंदर गिवन है, दर भी गिवन है और समय भी गिवन है और Simple Interest का क्वेश्चन है, ठीक है, साधारण ब्याज वाला। तो आप देखना कितना दस परसेंट पर लिया, तो बताना इस दस प्रतिशत का क्या मतलब है। मैंने आपको बताया था दस प्रतिशत का मतलब है कि सौ रुपये पर, सौ रुपये पर एक वर्ष में, एक वर्ष में दस रुपये ब्याज, ठीक है। ये Simple Interest के अंदर मैंने आपको ये चीज़ बताई थी। अगर पंद्रह परसेंट हो इसका मतलब है सौ रुपये पर एक वर्ष में पंद्रह रुपये ब्याज, अगर बीस परसेंट है तो सौ रुपये पर एक वर्ष में बीस, बीस रुपये ब्याज। अब देखना, अगर मैं आपसे पूछूं <clears throat> sorry, एक साल का ब्याज कितना, दस रुपये है, ठीक है, एक साल का ब्याज कितना, दस रुपये। आप यहाँ पर देखना कितने साल के लिए दिया, चार साल के दिया, कितना, चार साल के लिए, तो चार साल में ब्याज कितना हो जाएगा, आप देखेंगे चालीस रुपये। भाई Simple Interest के अंदर हमारा जो सिम, Simple Interest के अंदर हमारा ब्याज हर साल क्या रहता है, सेम रहता है, कभी चेंज तो होता नहीं। तो अगर पहले साल में दस रुपये ब्याज तो हर साल उसे कितना मिलेगा, दस मिलेगा, तो चार साल में कितना ब्याज हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। और आपका मूलधन कितना, सौ है, मूलधन सौ, चालीस ब्याज, तो अमाउंट कितना बनेगा आप देखें एक सौ चालीस, अमाउंट कितना बनेगा एक सौ चालीस। और क्वेश्चन के अंदर जो अमाउंट है वो कितना है, one zero nine two zero. यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, one zero nine two zero upon one four zero, ये जीरो कैंसिल। क्वेश्चन के अंदर हमसे पूछा मूलधन कितना, मूलधन आपने कितना माना था हंड्रेड, मूलधन कितना आपका हंड्रेड है, तो इस हंड्रेड के अंदर हम क्या कर देंगे, वन की वैल्यू जो भी निकली है मल्टीप्लाई one zero nine two upon fourteen, देखना फोर्टीन से कैंसिल हो जाएगा, चौदह सत्ते अट्ठानवे है ना, कितना बचेगा ग्यारह बचेगा, और चौदह से आठ बार, ठीक है सेवेंटी एट, यानी कि आपका जो मूलधन है वो कितना सात हज़ार आठ सौ रुपये, कितना सात हज़ार आठ सौ रुपये। देखना कोई ऑप्शन है, बिल्कुल है, यानी कि सेकंड ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे 53। एक व्यक्ति <clears throat> प्रतिवर्ष पाँच सौ रुपये प्रत्येक प्रत्येक वर्ष के शुरुआत में दो वर्षों के लिए दस प्रतिशत की वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा करता है। क्वेश्चन को ध्यान समझना, पाँच सौ रुपये हर साल के प्रारंभ में जमा करता है, हर साल, साल जब शुरुआत होती है उसमें शुरुआत में ही वह पाँच सौ रुपये हर साल क्या करता है, जमा करता है। तो इस टाइप के भी हमने क्वेश्चन पहली क्लास के अंदर किए थे, ठीक है। और क्वेश्चन के अंदर पूछा दो वर्षों के अंत में धनराशि की परिपक्वता मूल्य क्या होगा। परिपक्वता से मतलब है यानी मिश्र धन कितना हो जाएगा, दस परसेंट है दो वर्ष, ठीक है। अब देखना मैं आपसे पूछूं, बताना पहले साल उसने पाँच सौ रुपये जमा किया, पहले साल कितना पाँच सौ जमा किया, तो इस पहले साल में उसे पाँच सौ रुपये पे कितना ब्याज मिलेगा। तो चाहे Simple Interest हो चाहे Compound Interest हो, पहले साल का ब्याज हमारा चेंज नहीं होता। दस परसेंट है और समय एक साल बट्टे सौ। आप यहाँ से देखेंगे पहले साल में उसे जो ब्याज मिलेगा कितना मिलेगा, पचास रुपये, ठीक है। पाँच सौ उसने जमा किया, पचास रुपये ब्याज, यानी कि एक साल के अंत में कितना हो जाएगा, पाँच सौ पचास। एक साल के अंत में कितना हो गया, पाँच सौ पचास। जैसे हमारा एक साल कंप्लीट होगा और जैसे अगला सेकंड ईयर आएगा फिर दोबारा से पाँच सौ फिर जमा कर देगा, फिर अगले साल पाँच सौ फिर जमा कर देगा। क्वेश्चन ध्यान समझना, क्वेश्चन के अंदर बोला है पाँच सौ रुपये प्रत्येक वर्ष की शुरुआत में ही दो वर्षों के लिए जमा करता है, ठीक है। तो पाँच सौ पचास तो ये हो गया हमारा, फिर दोबारा से उसने पाँच सौ जमा कर दिया, यानी कि दूसरे वर्ष के शुरू में अब उसका जो अमाउंट बन जाएगा, सॉरी प्रिंसिपल बन जाएगा पाँच सौ पचास ये और पाँच सौ ये कितना हो जाएगा, एक हज़ार पचास रुपये उसका अकाउंट होगा। अब जो ब्याज मिलेगा वो एक हज़ार पचास पर मिलेगा और एक हज़ार पचास का फिर दोबारा से हम टेन परसेंट निकालेंगे और एक साल के लिए आप देखें नीचे हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, दो जीरो कैंसिल, यानी कि एक सौ पाँच रुपये ब्याज आ जाएगा किस पर, इस एक हज़ार पचास पर। तो टोटल अमाउंट कितना बन जाएगा, एक हज़ार पचास प्लस एक सौ पाँच रुपये। आपको ये क्वेश्चन भाई से इसी तरीके से करना होगा, ठीक है। आप देखेंगे ग्यारह सौ पचपन रुपये हो जाएगा। देखना अगर मेरी कैलकुलेशन करेक्ट है तो ग्यारह सौ पचपन रुपये आंसर भी करेक्ट होगा। आप देखेंगे सी ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी फोर। फिफ्टी फोर कहता है एक बैंक बचत खाते पर चार प्रतिशत ब्याज की दर से छमाही में ब्याज देती है तो वर्ष के अंत में प्रभावी ब्याज दर कितनी होगी। प्रभावी दर देख रहे हो, अभी तक मैं आपको प्रभावी दर प्रभावी दर से कितने क्वेश्चन कराए। अब आपका यहाँ से सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लिया गया कि प्रभावी दर कितनी होगी, लेकिन क्वेश्चन को ध्यान से समझना, क्वेश्चन के अंदर छमाही की बात कर रहा है, ठीक है, सॉरी हाँ छमाही की बात कर रहा है। छमाही की बात करेगा तो हम क्या करेंगे, दर को आधा कर देंगे। दर कितनी, फोर परसेंट, आधा करेंगे यानी कि दर आपकी हो जाएगी टू परसेंट और आपका जो समय होगा वो कितना हो जाएगा, दुगना। समय कितना हो जाएगा, दुगना। क्वेश्चन के अंदर समय कितना दिया, वर्ष के अंत में, यानी एक वर्ष के अंत में, तो समय एक वर्ष है उसमें टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी समय आपका क्या बन जाएगा, दो वर्ष, यानी कि दो छमाही इसमें बन जाएंगे, ठीक है।
प्रभावी दर पूछ रहा तो मैंने प्रभावी दर के लिए आपको फॉर्मूला क्या लिखाया था दो साल के लिए, सिर्फ दो साल के लिए two R plus R square upon hundred. R क्या आपकी दर है, दर कितनी है, टू परसेंट है, सॉरी क्या है, टू परसेंट है। तो आप यहाँ वैल्यू रखेंगे, दो गुणा दो में करेंगे चार हो जाएगा, प्लस दो का स्क्वायर यानी कि चार बटे सौ, ठीक है। आप देखें फोर प्लस हंड्रेड से डिवाइड करेंगे इसे तो आप देखें कितना आएगा, पॉइंट जीरो फोर, यानी कि four point zero four percent आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। फोर पॉइंट जीरो फोर यानी कि फर्स्ट ऑप्शन। सिंपल ही क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव क्या कहता है इसे भी ध्यान से देखना। Question number fifty five, fifty five क्या कहता है, फिफ्टी फाइव कहता है चक्रवृद्धि ब्याज पर आठ प्रतिशत की वार्षिक दर से निवेश किए गए सैंतीस हज़ार पाँच सौ एक से एक बटे दो वर्ष में कितने रुपए हो जाएंगे जबकि ब्याज दर अर्धवार्षिक संयोजित होता है। नहीं बताऊंगा भाई साहब, सेम क्वेश्चन कई थे हम इस पर कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी सिक्स, ए एक विशेष दर पर दस हज़ार किसी स्कीम में निवेश करता है, दो वर्ष के अंत में यह राशि ग्यारह सौ चौंसठ सॉरी ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ हो जाती है। वार्षिक ब्याज दर ज्ञात करें यदि चक्रवृद्धि ब्याज दर पर लागू हो। ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, ध्यान से समझना है, ठीक है। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन ध्यान से समझना, अभी मैंने इस टाइप से दो क्वेश्चन और कराए थे जहाँ पर आपको दर गिवन थी, मूलधन भी पता था और अमाउंट भी पता था, यानी मिश्रण पता था, और क्वेश्चन के अंदर हमसे क्या पूछा था, टाइम पूछा था। लेकिन अब इस क्वेश्चन थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ। पैटर्न क्या चेंज हुआ, मूलधन पता है, मिश्रधन पता है, समय पता है, लेकिन हमसे दर पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, दर पूछ रहा है। यहाँ क्वेश्चन के अंदर समय पूछ रहा था, लेकिन अब जो पूछ रहा है क्या पूछ रहा है, दर पूछ रहा है। सिंपल क्वेश्चन है, ध्यान से देखना क्वेश्चन को। क्वेश्चन के अंदर आपका जो भी मूलधन और मिश्रधन है उसे चुपचाप आंख बंद करके लिख लीजिए, ठीक है, उसे चुपचाप आंख बंद करके लिख लीजिए। तो आप देखिए मूलधन कितना है, दस हज़ार। मूलधन आपका कितना है, दस हज़ार है। मूलधन आपका दस हज़ार है और आपका जो मिश्रधन है वो कितना है, ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ, ठीक है, दस हज़ार है ना, ठीक है, ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ, ठीक है। इसका बना दीजिए रेशियो और इस पर लगा दो भाई साहब रूट, इस पर क्या लगा दिया, रूट। उसके बाद आप जाना है समय की ओर, समय कितना, अगर आपका समय दो साल है तो यहाँ दो लिख दीजिए, अगर तीन साल है तीन लिख दीजिए, चार साल है तो चार लिख देंगे। दो है इसका मतलब इसका हमें वर्गमूल निकालना है, अगर तीन होगा तो इसका क्या निकालना है, घनमूल निकालना है। तो इस चीज़ को हम ये भी लिख सकते हैं भाई साहब, इस चीज़ को हम ये भी लिख सकते हैं दस हज़ार है ना, दस हज़ार बटे ग्यारह हज़ार छः सौ चौंसठ। और देखो यहाँ पर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम पहले मूलधन लिखेंगे, मिश्रधन भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बस आपको ध्यान रखना है ये हमारा प्रिंसिपल और ये हमारा क्या अमाउंट है, ठीक है। आप मिश्रधन भी पहले लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मैंने मूलधन लिख लिया, ठीक है, आंसर आपका फिर भी निकल के आया। तो इस चीज़ को हम इस तरीके से लिख सकते हैं और हमारा क्या वर्गमूल है। तो आप देखेंगे ये हमारा क्या है, दस हज़ार है, इसका वर्गमूल निकालना है तो आप देखेंगे ये हंड्रेड का वर्गमूल होता है, कितने का, हंड्रेड का वर्गमूल होता है, ये हमारा हंड्रेड का वर्गमूल है, ठीक है, सॉरी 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 इसका वर्गमूल कितना होता है, हंड्रेड होता है, ठीक है, ये हंड्रेड का क्या है, स्क्वायर है। इसी तरीके से आप देखेंगे ये एक सौ आठ का स्क्वायर है, तो इसका जो वर्गमूल होगा वो कितना होगा, वन जीरो एट, इसका जो वर्गमूल होगा कितना होगा, वन जीरो एट, ठीक है। अब आपका ये जो निकल के आया मूलधन और मिश्रधन का रेशियो एक साल का निकल के आया, कितने का, एक साल का। ये आपका मूलधन है भाई, ऊपर आपने क्या लिखा था मूलधन, नीचे क्या लिखा मिश्रधन, ये आपका मूलधन है मिश्रधन, एक साल का निकल के अब आपका ये आ जाएगा, एक साल का मूलधन और मिश्रधन का रेशियो निकल के आ जाएगा हंड्रेड रेशियो वन जीरो एट। हमें निकालना रेट परसेंट, क्या निकालना, रेट परसेंट। रेट परसेंट कैसे निकालते हैं, आप देखें interest upon principal into hundred, इस तरीके से हम क्या निकालते हैं, रेट परसेंट, ठीक है। अब आप देखेंगे इंटरेस्ट कितना है, तो आप देखेंगे भाई एक सौ आठ मिश्रधन है, सौ आपका वर्गमूल है, तो हम क्या, सॉरी कहाँ दिमाग जा रहा पता नहीं यार, सौ आपका मूलधन है, तो एक सौ आठ में से सौ माइनस करेंगे तो ब्याज कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ब्याज कितना हो जाएगा आठ, और मूलधन कितना सौ इंटू सौ, आप देखें सौ से सौ कैंसिल, यानी कि दर आपकी आई कितनी, एट परसेंट। और वैसे यहाँ पर हमें निकालने की जरूरत नहीं है, हमारा हंड्रेड है, तो आप देखें हंड्रेड पर आठ ब्याज आ रही है, सौ रुपये पर आठ ब्याज आ रही है, इसका मतलब ही क्या है, आठ आठ परसेंट दर होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना जब भी क्वेश्चन के अंदर दर पूछी जाती है क्या करेंगे, मूलधन अपॉन मिश्रधन या फिर मिश्रधन अपॉन मूलधन, या तो आप इस तरीके से डायरेक्ट लिख लो या फिर इस तरीके से आपकी इच्छा किसी भी तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। मिश्रधन भी ऊपर लिख सकते हैं और मूलधन भी ऊपर लिख सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो भी समय उसे इस करड़ी के अंदर लिख देंगे, जो भी समय होगा, ठीक है। उसका अगर हमारा तीन समय होगा, तीन साल, तो हम इसका क्या निकालेंगे, घनमूल निकालेंगे। अगर आपका दो साल है तो क्या निकालेंगे, वर्गमूल निकालेंगे, ठीक है। अगर आपका क्या होगा, चार साल होगा, तो हमें उसका क्या निकालना होगा, फोर्थ रूट निकालना होगा, ठीक है। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा आपको क्वेश्चन जो है समझ आ गया होगा। अब हम देखें अगला क्वेश्चन, और अगला क्वेश्चन आपका कौन सा होगा भाई साहब, सिंपल क्वेश्चन था और अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अब हम, आ, ये हमारा कौन सा होगा, एट परसेंट यानी कि डी ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी सेवन, यदि राम अपने बचत खाते में दो हज़ार जमा करता है जिसे जिस पर उसे अर्धवार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर बीस प्रतिशत वार्षिक ब्याज प्राप्त होता है, एक वर्ष के बाद उसके खाते में कितनी रकम होगी, यानी कि मिश्रधन पूछ रहा भाई साहब, क्या पूछ रहा है, मिश्रधन पूछ रहा है भाई साहब, निकाल लेना, अब नहीं बताएंगे हम, ठीक है।
कई क्वेश्चन हमने इसके करा दिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, प्रतिवर्ष बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दस हज़ार दिए गए, यदि यह ब्याज अर्धवार्षिक रूप से गिना जाता तो दो वर्ष के बाद मिश्रधन। अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा भाई साहब, है ना, अच्छा क्या यार, ये चार साल बन जाएगा बस और कुछ नहीं, अर्धवार्षिक की बात है, कैलकुलेशन टफ हो गया और कुछ नहीं। ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है, दर को क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, ट्वेंटी का आधा करेंगे कितना हो जाएगा, दस परसेंट, ठीक है। उसके बाद आपका जो समय है, समय क्या हो जाएगा, समय कितना हो जाएगा, आप देख रहे हैं दो वर्ष है तो समय को क्या करते हैं, दुगना करते हैं, यानी कि चार वर्ष बन जाएगा। कितना बन जाएगा, चार वर्ष। क्वेश्चन के अंदर पूछा कि दो वर्ष के बाद मिश्र धन ज्ञात कीजिए, तो मैंने आपको बताया था चार साल के लिए क्वेश्चन आ जाए और दस परसेंट दर हो तो उसके लिए मैंने आपको प्रभावी दर निकालना बताई थी। प्रभावी दर, प्रभावी दर कितनी बताई थी, दस परसेंट के लिए चार, सॉरी दस परसेंट के लिए चार साल के लिए, और Compound Interest के लिए प्रभावी दर क्या बताई थी, छियालीस पॉइंट इकतालीस परसेंट, ठीक है। तो ये भी मैंने आई साहब आपको सेकंड क्लास या फर्स्ट क्लास के अंदर निकालना बताया था, ठीक है। तो रेगुलर क्लास देखना तभी आपको समझ आएगा, बीच में से देखना समझ नहीं आएगा, ठीक है। इसी वजह से बार बार बोलता हूँ कि भाई क्लास को रेगुलर देखिए, स्टार्टिंग से देखिए, बीच में से मत देखिए। अब आपकी प्रभावी दर निकल के आ गई, यानी कि हम यहाँ से निकाल सकते हैं आपको डायरेक्ट मूलधन निकाल, सॉरी ब्याज निकाल सकते हैं। मूलधन कितना दिया, दस हज़ार दिया ना, मूलधन कितना दस हज़ार है, तो यहाँ से इंटरेस्ट निकाल सकते हैं कि उसे दो साल के अंदर, यानी कि यहाँ समय सॉरी क्या बन गया, चार साल बन गया, चार छमाही के अंदर उसे कितना ब्याज मिलेगा, दस हज़ार पर, दस हज़ार पर कितना ब्याज मिलेगा, डायरेक्ट हम Simple Interest की तरह से निकाल देंगे, परसेंट हटाएंगे, नीचे हंड्रेड हो जाएगा, दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, पॉइंट के बाद आपके दो डिजिट हैं, दो जीरो कैंसिल, यानी कि चार हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये उसे ब्याज के रूप में मिलेंगे, किस पर, दस हज़ार पर। तो अमाउंट कितना होगा, दस हज़ार है ना, प्लस दस हज़ार प्लस चार हज़ार छः सौ इकतालीस, यानी कि चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस रुपये उसे अमाउंट के रूप में मिलेंगे, मिश्रधन के रूप में मिलेंगे, ठीक है। आप देखेंगे चौदह छः सौ इकतालीस आया ना, चौदह छः सौ, ठीक है, डी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन कहता है एक बैंक में दस हज़ार का मूलधन दस प्रतिशत वार्षिक दर से कितने समय में तेरह हज़ार तीन सौ दस रुपये हो जाएगा जबकि ब्याज वार्षिक चक्रवृद्धि हो, ठीक है। तो इस टाइप का भी हमने क्वेश्चन कर लिया। क्या करेंगे, दर को हम क्या करेंगे, दर को हम चेंज करेंगे फ्रैक्शन में ना, और उसके बाद रेशियो बना लेंगे मूलधन और मिश्रधन का। क्वेश्चन नंबर जो आपका थर्टी टू था सेम उसी की तरह आप कर लेना इसे, ठीक है। इसका आंसर तीन साल आएगा, चेक करके देख लेना। क्वेश्चन नंबर देखेंगे साठ, श्री वागीश ने एकड़ी में पैसा निवेश किया, वह परिपक्वता पर कितनी धनराशि को प्राप्त करेगा यदि चार हज़ार पाँच सौ रुपये छः महीने के लिए बीस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर निवेश किए जाते हैं तथा ब्याज तिमाही चक्रवृद्धि होता। कोई दिक्कत नहीं, तिमाही है तो क्या होगा भाई साहब, तिमाही है तो क्या होगा, मैं इसे <clears throat> इस क्वेश्चन को पूरा सॉल्व नहीं करूंगा, आप कर लेना। दर कितनी दे रखी है, ट्वेंटी परसेंट है, दर ट्वेंटी परसेंट तिमाही है तो चार से डिवाइड कर देंगे, यानी कि फाइव परसेंट हो जाएगा।
और आपका जो समय होगा, समय कितना, छः महीने है, चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, लेकिन वार्षिक समय होना चाहिए, महीना है, महीने को वार्षिक चेंज करेंगे, ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, चार तीन बारह, तीन से आपका देखें दो बार, यानी कि समय आपका बन जाएगा दो वर्ष, यानी कि दो तिमाही बन जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, फाइव परसेंट फ्रैक्शन चेंज करेंगे, एक बटे बीस आएगा, यहाँ से मूलधन और मिश्रधन का रेशियो क्या बनेगा, बीस और इक्कीस, ठीक है। ये मूलधन और मिश्रधन का रेशियो समय कितना दो साल, ये आप यहाँ दो कर देंगे, बीस का स्क्वायर चार सौ और इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस। क्वेश्चन के अंदर अब क्या दिया है, क्वेश्चन के अंदर चार हज़ार पाँच सौ रुपये मूलधन है। क्वेश्चन के अंदर पूछा क्या है, निवेश की क्या पूछा है, क्या पूछा है श्री वागेश ने, वो है परिपक्वता पर कितनी धनराशि को प्राप्त करेगा, परिपक्वता पर कितनी धनराशि को प्राप्त करेगा, यानी मिश्रधन पूछ रहा है। क्वेश्चन के अंदर मूलधन दे दिया, कितना मूलधन दिया है चार हज़ार पाँच सौ, यानी इस चार सौ की वैल्यू दे रखी है, चार सौ की वैल्यू दे रखी है चार हज़ार पाँच सौ। अब तो पूरा सॉल्व भी कर दिया भाई साहब मैंने, ठीक है। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे forty five upon four. Question के अंदर मिश्रधन पूछा, यानी इस चार सौ इकतालीस के अंदर हम क्या करेंगे, चार सौ इकतालीस के अंदर इस फोर्टी फाइव अपॉन फोर से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। ऐसा लग रहा है सेम क्वेश्चन हमने कर लिया क्या, इसका आंसर भाई साहब सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। इसे आप सॉल्व कर लेना। क्वेश्चन नंबर देखें सिक्सटी वन, श्री निशी पाँच प्रतिशत की वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो हज़ार उधार लेता है, दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। अब इसे बताने की ज़रूरत है यार, कब तक छुड़वाऊँ यार, हम्म? आप मुझे भाई से ये कमेंट करके ज़रूर मुझे बताना कि मुझे क्वेश्चन छुड़वाने चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसमें तो मैं छुड़वा रहा हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन को तो बता रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं। और इसमें क्वेश्चन में बहुत छुड़वाए हैं, तो मुझे आप ज़रूर बताना कि मुझे हर क्वेश्चन बताना या फिर छुड़वाता चलूँ, आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। जैसे यहाँ दिया पाँच परसेंट, दर में चेंज, फ्रैक्शन में चेंज करेंगे कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट को चेंज करेंगे वन अपॉइंट ट्वेंटी, यहाँ से मूलधन और मिश्रधन का जब रेशियो निकालेंगे कितना हो जाएगा, बीस और इक्कीस हो जाएगा। समय कितना दिया, दो साल है, देखना समय दो साल है ना, हाँ दो साल है, तो बीस का स्क्वायर चार सौ और इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस। क्वेश्चन के अंदर मूलधन दिया दो हज़ार और मूलधन यहाँ कितना है चार सौ, चार सौ की वैल्यू आप देखेंगे दो हज़ार हो जाएगी। आप यहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे, वन की वैल्यू फाइव हो जाएगी। क्वेश्चन के अंदर पूछा ब्याज कितना होगा, आप देख रहे हैं चार सौ इकतालीस मिश्रधन मूलधन आपका चार सौ, तो ब्याज कितना होगा चार सौ इकतालीस में चार सौ माइनस करेंगे ब्याज हो जाएगा कितना इकतालीस। वन की वैल्यू कितनी फाइव, हम मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि आपको मिलेगा दो सौ पाँच रुपये ब्याज। ये क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा हो जाएगा <clears throat> फर्स्ट ऑप्शन, भाई साहब ज़रूर बताना, ठीक है, मुझे ज़रूर आपको बताना है कि मुझे क्वेश्चन इस तरीके छुड़वाने चाहिए या फिर नहीं चाहिए, ये आपको ज़रूर कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सिक्सटी थ्री, श्री राम नाम के व्यक्ति, अच्छा श्री राम नाम <laughs> चलिए, व्यक्ति के एफडी में चौदह हज़ार का निवेश किया, परिपक्वता अवधि के उपरांत उसे कितनी राशि मिलेगी यदि उसके बीस प्रतिशत प्रतिवर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज पर छः माह के लिए धनराशि का निवेश करता तिमाही के आधार पर की हो। बताओ क्या बताऊँ इसमें, आपका जो क्वेश्चन था अभी मैंने आपको कराया था सिक्सटी साठवां क्वेश्चन था, सेम उसी तरीके से है, बस यहाँ पर वैल्यू चेंज कर दी, चार हज़ार पाँच सौ की जगह सिर्फ चौदह हज़ार कर दिया बस, ठीक है। तो आप इसे खुद कर लेना, इसे भी नहीं बताऊंगा आप। और इसका जो ऑप्शन है वो डी ऑप्शन आ रहा है, इसे आप सॉल्व करके देख लेना। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सिक्सटी फोर, पंद्रह सौ रुपये की राशि का साधारण ब्याज पर मिश्र धन दो वर्ष में अठारह सौ रुपये हो जाता है। देखो साधारण ब्याज वाला है, यदि ब्याज की दर में पाँच परसेंट की वृद्धि की जाए तो मिश्र धन कितना हो जाएगा। इस टाइप से दो क्वेश्चन कर लिए, सीधा सीधा क्या करेंगे, पंद्रह सौ रुपये का पाँच परसेंट के हिसाब से दो साल में ब्याज निकालेंगे, कितने की वृद्धि हो जाएगी, जो भी वृद्धि होगी उसे हम अठारह सौ में ऐड कर देंगे और आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। दो क्वेश्चन कर लिए हैं इस टाइप के, तो आप इसे इसे भी आप जो खुद करना, मैं नहीं बताऊंगा इसे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सिक्सटी फाइव, श्री यशवंत ने एक एफडी में कुछ रुपयों का निवेश किया, परिपक्वता होने पर होने पर से कुल कितनी राशि मिलेगी यदि दस हज़ार छः महीने के लिए बीस प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज है। हाँ, कितना बढ़िया क्वेश्चन है यार। देख रहे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री और सिक्सटी फाइव सेम क्वेश्चन है, सिर्फ वैल्यू चेंज है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियासठ, छियासठ दिया है संजीव एक फिक्स डिपॉजिट में निवेश करता है, यदि ग्यारह हज़ार को छः महीने के लिए <laughs> क्या है यार, ये सब एक जैसे क्वेश्चन भर दिए हैं ना, सब एक जैसे क्वेश्चन है। तो भाई साहब इसे भी नहीं बताऊंगा, तो मैं दोबारा से कह रहा हूँ, कमेंट करके बताना ये क्वेश्चन मैंने छुड़वाए हैं तो छुड़वाऊँ या ना छुड़वाऊँ, अगले टाइप से पहले मुझे ज़रूर आप लोग बता देना, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर ही आज की क्लास को स्टॉप करता हूँ। और आज की क्लास कैसी लगी, अगर क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर भी करना।